बोलिए श्री Prannath प्यार, श्री Satguru महाराज, श्री जियावर धाम के स्वामी श्री लालदासी महाराज, तीनों पुरी धाम, बोल बोल पंजे वाले, श्री समस्त सुंदर सा प्रणाम। कदमों लाग करूं सेजदा, पकड़ के दूं पाया। हुक्म करत ही मासुक, बीच आशिक के दिल आ। मासुक तुम्हारी अंगना, तुम अंगना के मासू, ये हुक्मे इलमे दृढ़ किया, हजूर क्यों ना हो तटु कटु, हजूर क्यों ना हो तटु कटु। प्रीतम मेरे प्राण के आत्म के आधार, सर्व शोभा देने योग्य हो श्री लीला नित्य विहार, श्री लीला नित्य विहार। बोलिए श्री Prannath प्राणाधार आत्म संबंधी धाम धनी के लाडले एवं प्यारे श्री सुंदर जी, तुम्हारे इसी चरणों में मेरा कोटि कोटि प्रणाम। प्राणाधार सुंदर साथ जी, कल के प्रसंग में हमने भागवत के आधार पर जो लीलाएं हुई, कहाँ लीला हुई? ब्रज मंडल में। पहले हमने शिव जी के दर्शन, उसके बाद पुतनावध, उसके बाद हमने ब्रह्मा जी की लीला को देखा। आज हम वही लीला में आगे बढ़े।
कल भी मैंने बताया था कि धामधनी अक्षरातीत श्री Prannath जी ने अपनी वाणी में ब्रज लीला का वर्णन थोड़ी घटनाक्रमों में किया है, क्योंकि उसने बताया कि भाई नरसिंह मेहता ने बहुत विस्तार से वर्णन किया है और सुखदेव मुनि ने भी जो भागवत में ब्रज लीला का वर्णन, और यह भी मैंने कल बताया था कि ब्रज लीला का वर्णन नरसिंह मेहता, सुखदेव आदि जो भी महापुरुष हुए, उसने इसलिए वर्णन किया कि ऐसा ही एक कालमाया का ब्रह्मांड था। तो सुंदर शाह जी जो स्थूल धरातल पर मन बुद्धि चित्त अहंकार के धरातल पर ये काल माया का ब्रह्मांड का व्रज का तो वर्णन हो जाता, लेकिन काल माया ब्रह्मांड से परे जो योग माया बेहद का जो वर्णन है वो वो नहीं कर पाए नरसिंह मेहता। और सुखदेव मुनि ने भी सिर्फ प्रतिबिंब लीला का वर्णन किया। आज हम महाराज की लीला की ओर जाएंगे आगे। तो कल का जो प्रसंग आधा जो एक भागवत के आधार पर हम देख देख रहे थे, तो वो प्रसंग में हम आगे बढ़े सुंदर साथ जी। तो आज चारों ओर वर्तमान समय में कृष्ण तत्व का प्रचार प्रसार बहुत हो रहा है, लेकिन कृष्ण नाम से तो तीन बार लीला हुई, ग्यारह साल और बावन दिन की, ग्यारह दिन की और 125 वर्ष तक में 112 साल मथुरा और द्वारिका का लीला हुई। लेकिन कृष्ण की अंदर जो तीन भेद थे, तीन अलग अलग शक्ति, तीन अलग अलग समय के अंतर पर आई और लीला की, वो कोई महापुरुष, कोई विरला ही जानते उसके वास्तविक स्वरूप को कि किस समय कौन सी शक्ति आई और कैसी लीला की, उस पर आप आज आगे बढ़ेंगे। तो प्राणाधार सुंदर सा जी, मैंने मैंने कल भी आपको बताया था एक परमात्मा की बात लेकर कि विष्णु भगवान के बार बार जो अवतार वैकुंठ से यहाँ आते हैं, चौबीस अवतार धारण करते हैं। आते तो सिर्फ विष्णु के एक जीवी, लेकिन अलग-अलग नाम अलग-अलग रूप धारण कर कर आते हैं। तो समाज के जीवों ने यह मान लिया कि भाई हम तो राम जो धारण, राम नाम वाला तन धारण करके आए उसको ही हम मानेंगे, हम कृष्ण तत्व को नहीं मानेंगे। जो कृष्ण को मानने वाले हैं वो बोलेंगे भाई हम तो परशुराम के नाम के नाम वाले तन को ही मानेंगे। जो परशुराम के मानने वाले हैं वो राम को नहीं मानेंगे, राम को मानने वाले वो कृष्ण को नहीं मानेंगे, और कृष्ण को मानने वाले हैं वो वराह को नहीं मानेंगे, वराह को मानने वाले हैं वो कश्यप को नहीं मानेंगे, कश्यप को मानने वाले हैं वो मत्स्य को नहीं मानेंगे। ऐसे अलग-अलग जो अवतार आए, मेरे कहने का भाव यही है सुंदर साथ जी कि सिर्फ इतना ही जान ले, वो सिर्फ इतना ही जान ले कि एक ही जीव विष्णु भगवान के वैकुंठ से आते थे, सीधे ही वो विष्णु की पहचान कर ले तो रूप और नाम, नाम और जो रूप के झगड़े में पूरा संसार आज विवाद खड़ा कर दिया है संसार में कि भाई वैकुंठ से जो विष्णु आते हैं वही वैकुंठ वाला जीव तो अवतार ले रहा है, हम सिर्फ विष्णु को ही मान ले तो सब अवतार आ गए। आज झगड़ा संसार में क्यों चल रहा है, विवाद क्यों चल रहा है? यही तो झगड़ा है अलग-अलग नाम और रूप का। मैंने कल इसलिए तो विस्तार से बताया कि एक ही विष्णु को जान ले सभी खत्म, सभी खत्म हो गया ने। नाम और रूप का ही तो झगड़ा है संसार में। ये वित्तक क्या करेगी, ये उसका घटनाक्रम क्या बता रहा है कि विरोध सारा विश्व का भागसीन बीतक। ये बीतक जो संसार में आज जो विरोध और विवाद जो चल रहा है, कोई कह रहा है कि राम परमात्मा है, कोई कह रहा है कृष्ण परमात्मा है, कोई कह रहा है कि देवी देवता आदि को परमात्मा मान रहा है, लेकिन सबको पता ही नहीं कि उससे भी परे नारायण और नारायण से भी परे कौन है, अक्षर और अक्षर से भी परे अक्षरातीत है। और आज मान लो कि Hindu धर्म को छोड़कर, Hindu धर्म को छोड़कर जब हम मुस्लिम, क्रिश्चियन, पारसी, ताओ, जैन, कन्फ्यूशंस जैसे बड़े-बड़े जो और संप्रदाय है उसको भी ये पता नहीं है। आज मैं भागवत और कुरान का भी प्रमाण देकर उसको एक सेम करके आज हम समझेंगे सुंदर साथ जी कि सब में एक ही बात कही गई है, लेकिन वेशभूषा और किसका झगड़ा है? बोली का, वेशभूषा और बोली का झगड़ा है। Hindu में जो तन आए वही मुस्लिम में आए, मुस्लिम में आए वही क्रिश्चियन में आए। चाहे क्रिश्चियन में ईसा के नाम से जाना गया, मुस्लिम में मोहम्मद के नाम से जाना गया, यही तन Hindu में Prannath या अक्षरातीत या पूर्ण ब्रह्म के नाम से जाना गया। लेकिन झगड़ा किसका है? मेरे को आज सुबह से यह बात याद आई कि Nijanand संप्रदाय वाले, मान लो कि कृष्ण या देवचंद्र जी या मिहिराज या मोहम्मद या जो व्रज रास वाला कृष्ण का नाम लेकर हम यही नाम को पकड़ के रहेंगे, तो हम भी आज वही लाइन में तो खड़े हैं, वही पंक्ति में तो। समझ गए मेरी बात? जो तन धारण किया, मैं वही बात कह रही हूँ, तन धारण इस संसार। ऐसा मान लियो कि और संप्रदाय वाले जिस जिसने तन धारण किया, चाहे ब्रह्मा कुमारी मत हो तो जानकी दीदी का हो, मैं सबको एक नाम बोल के मैं समझा रही हूँ आपको। मैं यही एकीकरण या समानता या एकता या संगठन की मैं बात कर रही हूँ। मान लो स्वामीनारायण संप्रदाय हो तो चाहे घनश्याम महाराज का नाम ले, चाहे उसके बाद जो परंपरा चली हरि कृष्ण ले, हरि ले, जो भी नाम ले, चलो नीलकंठ वर्णी ले, तत्व तो एक ही लीला कर रहा है ना, भले अलग अलग समय पर अलग अलग लोक से अलग अलग स्तर से अलग अलग अवस्था के रूप में आए, लेकिन नाम अलग अलग धारण किया ने। समझ गए मेरी बात? चाहे दादा भगवान वाले मत हो तो श्रीमंधर स्वामी की बात की, ऐसे अलग अलग मत की मैं बात करूँ। जैसे मान लो पुष्टिमार्ग संप्रदाय है तो वल्लभाचार्य जी ने जो चलाया, ठाकुर जी अलग अलग रूप में जो यहाँ आए बालकों के रूप में, आज वो भी परंपरा चल रही है। लेकिन हम जो नाम और रूप में पढ़ेंगे तो ये झगड़ा कभी भी मिटने वाला नहीं है। कहाँ से वो शक्ति आई, वो आवेश शक्ति कहाँ से आई, किस तन में लीला की, वो कहाँ से आई, वो लोक कहाँ पर आया, किस स्तर पर है वो लोक, और ये लोक में जाने के बाद क्या पुण्य मिलेगा, हमारा जीव का ठिकाना वहां होगा तो क्या मुक्ति मिलेगी, जो मुक्ति में नहीं मिलने वाली है। कल मैं एक जगह गई थी रात को, मैं कोई दीदी अलग ही मत का नाम ले रही थी, मेरे को अभी मैं भूल गई, श्रीमंधर स्वामी में ही कोई अलग परंपरा चली है, आ, जैसे जैन लोगों के अंदर। तो उसमें ये दीदी ने बताया कि नहीं, हमारी मुक्ति का स्थान ही यही है, जीव का स्थान ही यही है, परमात्मा का स्थान ही यही है, सब यही है दीदी, उससे ऊपर कुछ है ही नहीं। तो मैंने बोला कि नहीं, ये चौदह लोक के अंतर्गत जो भी आया है, धाम लो, भगवान लो, उतार लो या आत्मा जीव, सब एक दिन महाप्रलय में नाश होने वाला है, नारायण तक सब नाश हो जाएगा। तो बताइए आपकी जीव की मुक्ति का स्थान कहाँ है? तो उसने बोला कि आत्मा वही मुक्ति मोक्ष निर्वाण है। तो मैंने बोला कि मोक्ष, मोक्ष कहो, निर्वाण कहो या मुक्ति कहो, तीनों तो एक ही है। वो तो उसको पता ही नहीं था। तो मैंने बोला कि मुक्ति का स्थान है तो है कहाँ?
तो उसने बोला कि दीदी हमारी परंपरा में तो ऐसा ही चला है कि बस जब आत्मा की पहचान हो जाएगी तो आत्मा ही मुक्त हो जाएगी और यहाँ अंतिम में विचरण करे, अंतरिक्ष में विचरण करेगी, वही हमारी मुक्ति का स्थान है। मैंने बोला चौदह लोक अंतर्गत कुछ बचेगा ही नहीं तो आपकी आत्मा जाएगी कहाँ, मूल ठिकाना ही कहाँ है? तो उसके पास ये जवाब नहीं था। उसने बोला कि हमारे धर्म ग्रंथ में ऐसा कुछ लिखा भी नहीं है। मैं यह समझा रही हूँ आप सबको, मेरा कोई मत को नीचा दिखाना या कोई मत को ऊंचा दिखाना ये बात मैं नहीं कर रही हूँ। आप समझ, मैंने समझना थोड़ा गहराई से। मैं ये कह रही हूँ कि आप सत्य को पहचानो। सत्य क्या है, वास्तविक सत्य क्या है? आप जो कर रहे हो मार्ग, ये प्रवाह की तरफ मत जाओ ने, एक प्रवाह की तरफ एक चिट्ठी हार एक उठ कतार मत चलो। जो हम कर रहे हैं वो कहाँ का है, वो कहाँ पहुंचाएगा, हमारी आत्म का ठिकाना कहाँ है, हम कौन है, हम आए कहाँ से है, और ये संसार और शरीर, शरीर छोड़ने के बाद जाना कहाँ है, और ये दिव्य धाम कहाँ आया है, ये सब जानो तभी तो पता लगेगा। तो सुंदर साथ जी, आज हम ये बातों में आगे बढ़े। जो लीला के बारे में हमारी कल बात, कृष्ण नाम के तन के अंदर जो अक्षरातीत की आवेश शक्ति बैठी थी और अक्षर की आत्म, गौलों की शक्ति और विष्णु के जीव, चार शक्तियां अंदर थी ने। जब ब्रह्मा जी ने कल परीक्षा ली, वो पहचान नहीं पाए कि उसके अंदर पूर्ण ब्रह्म परमात्मा की आवेश शक्ति है जिसकी मैं परीक्षा ले रहा हूं। फिर अंतिम में क्षमा चाहिए, लेकिन सुंदर साथ जी अक्षरातीत ने उसको क्षमा नहीं किया, क्योंकि अपने अंग ग्वाल बाल या बछड़े या गाय को हरण कर लिया था ने, इसलिए ब्रह्मा जी ने उसको क्षमा नहीं किया। अंतिम में मैंने यह बात रखी थी कि हम जो ब्रह्मात्माएं हैं, जो दिव्य परम धाम से हम आए हैं, हम ब्रह्मात्मा है कि चरण रज ब्रह्मा विष्णु महेश खोज रहे, खोजते खोजते वो थक गए, उसको उसकी सुगंधी भी दिशा भी नहीं मिली कि ब्रह्मात्मा कहाँ घर की रहने वाली है, किस घर की रहने वाली है। वो ब्रह्मात्मा का उसको पता नहीं लगा। वही ब्रह्मात्मा है, हम है। उसका प्रमाण मैंने बहुत आपको महेश स्वतंत्र पुराण संहिता, ऐसे भविष्य पुराण में भी प्रमाण है, बृहद सदाशिव संहिता में भी त्रिधा लीला का बहुत सुंदर वर्णन किया गया है। बृहद सदाशिव संहिता में ऐसे कई धर्म ग्रंथों में वर्णन किया गया है। आगे आगे हम जैसे प्रसंग आता जाएगा, घटनाक्रम हम जानते जाएंगे। आगे हम आज सुंदर सा जी इंद्र, इंद्र का गर्व, इंद्र के अंदर जो अहंकार और इंद्र का जो मर्दन है, आज धामधनी कैसे तोड़ेंगे? तो आज ये लीला और उसके आगे एकाध लीला को देखकर हम आगे बढ़े। सुंदर साथ जी, आज मैं भागवत के आधार पर बता रही हूँ। किसके आधार पर? भागवत के आधार पर। मैंने कल भी बात रखी थी, लेकिन श्री Prannath जी ने इंद्र के बारे में सुंदर साथ जी ये वाणी में भी प्रमाण दिया है। जैसे इंद्र का प्रसंग आएगा जब, तब मैं ये बताऊंगी। इंद्र ये वर्षा ऋतु के बारिश, बारिश ऋतु के एक देव माना गया है। ऐसे कोई देव नहीं है, लेकिन पौराणिक मान्यता के आधार पर, पौराणिक मान्यता के आधार पर ऐसे संसार के लोग मानते आ रहे, वर्षा वो नहीं करते हैं। अक्षरातीत के हुक्म से जो सुप्रीम पावर जिसके पास है, जिसके पास सुप्रीम जो शक्ति है, वही अक्षरातीत पूर्ण ब्रह्म परमात्मा श्री Prannath श्री प्राण प्रियतम हुक्म करते हैं। तभी अक्षर और अक्षर से ओम प्रणव कहो या ईश्वर कहो या सदाशिव कहो या नारायण कहो, और नारायण के हुक्म से ये त्रिगुण ब्रह्मा विष्णु महेश, और त्रिगुण के हुक्म से देवी देवता सब काम करते हैं बेचारे संसार में। आज किसी को यह पता नहीं है। मैंने कल भी विस्तार से बात रखी थी कि सुंदर सा जी, अब जब तक ये वाणी इस संसार में नहीं आई थी तब तक किसी को यह पता नहीं लगा था कि अक्षरातीत पार ब्रह्म उसका घर कहाँ है, उसका ठिकाना कहाँ है, कैसी लीला है, कैसा स्वरूप है, कैसा धाम है, उसके बारे में किसी ने नहीं जाना था। हमारा एक ही उद्देश्य रहेगा 18 दिन तक सुंदर साथ जी के पार ब्रह्म कौन है, पूर्ण ब्रह्म कौन है, और वाणी इस संसार में यह पांच में स्वसम Veda जो आप सब दर्शन कर रहे हैं, ये ग्रंथ, ये धर्म ग्रंथ क्यों आया, किस लिए आया और संसार की मुक्ति दाता है, तो ये सबको संदेश कैसे पहुंचेंगे। इसलिए सुंदर साथ जी ये 18 दिन का धामधनी के हुक्म से कार्यक्रम रखा गया है। तो पहला उद्देश्य तो हमारा एक अक्षरातीत को जाहिर करना है। हम आगे बढ़े, वो इंद्र गर्व का जो अहंकार आज धामधनी कैसे उतारेंगे। हर साल मैंने अभी बात छोड़ी कि इंद्र बारिश नहीं करते, पहले ये जान लो। भले हमने बोलचाल की भाषा में हम समझते आ रहे कि इंद्र एक बारिश के राजा है, लेकिन इंद्र बारिश नहीं करते हैं।
इंद्र की जो हम आज पहले से जो एक कर्मकांड मैंने पहले दिन भी बताया, दूसरे दिन भी बताया कि हम जो आज बाह्य कर्मकांड के आधार पर या कोई भी पूजा भक्ति हम करते आ रहे हैं, तो ऐसे कर्मकांडों में पहले से धनी ने मूल मिलावे से मना किया था कि प्राणाधार आत्माएं आप जा तो रही हो ऐसे अंधेर के खेल में, वहां जाकर आप मेरे को भूल जाओगी, घर को भूल जाओगी और स्वयं को भी भूल जाओगी। और क्या करोगी? पानी, पत्थर, आग, देवी देवता, ये सब की आप पूजा करोगी। तो ये पूजा छुड़वाने के लिए धामधनी ने, Prannath जी ने ये वाणी में भी प्रमाण रखा कि मैंने पहले भी बोल दिया था। धामधनी ने खिलवत में भी बोला कि आप साचे होने को धामधनी स्वयं सत्य जाहिर होने से होने के लिए या अपने पर एहसान जताने के लिए धामधनी यहाँ Shri-Prannath जी की वाणी के आधार पर बताने जा रहे हैं कि हर साल इंद्र की पूजा होती थी बारिश के टाइम पे, और गोकुलवासी, गोकुलवासी ब्रजवासी रोज ही हर साल जब पूजा का दिन होता था, मैंने कल भी लास्ट में छोड़ा था ना कि अभी पाचम आएगी, क्या पाचम? नाग पाचम। मैं भूल जाती हूँ, पता नहीं कितने सालों से नाग को भी नहीं देखा। अभी एक दिन खेत में देखा, खेत में देखा, बहुत टाइमों से नहीं देखा मैंने। फिर शीतला सातम आएगी, तो ये पूजना मत छोड़ना। ये, ये चर्चा सुनने के बाद आप इतना तो अंदर ले ही लेना, धीरे धीरे छूटेगा, कोई बात नहीं, लेकिन छोड़ देना। हमारे सुंदर साथ तो बहुत समझदार है, जागृत है सुंदर साथ, ऐसे तो कोई पूजन नहीं करते शीतला सातम या पंच क्या नाग पाचम का, लेकिन कोई और आत्माएं आई है तो आज ये भी संदेश ले ले यहाँ से कि हम ये काम नहीं करेंगे। जो धामधनी ने मना किया है, हमारे धामधनी का आदेश का हम पालन करेंगे, ये उल्लंघन हम नहीं करेंगे। हम आगे बढ़े तो जब ये दिन आया इंद्र की पूजा का, तो रोज मैंने दूसरे दिन भी बताया, कल नहीं परसों भी बताया था कि गोपिकाएं रोज मक्खन, दही, दूध या घी सब कुछ लेकर कान्हा के लिए लेकर जाती थी ना। रास्ते में कान्हा दान लीला करता था, लकुटी लेकर, लकड़ी लेकर एक रोकता था, रास्ता के रोकता था सुंदर साथ जी। ये बात मैं आगे बढ़ाने जा रही हूँ। फिर मैंने यह भी बोला था कि जब से राज गोकुल आए पीछे ब्रजवधु मथुरा ना गई, फिर उसके बाद मथुरा में ब्रजवधु टैक्स कर के रूप में देने के लिए नहीं जाती थी। सुंदर साथ जी, ये बात को यहाँ जोड़ दो।
रोज लेके जाती थी, आज लाला के लिए लेकर नहीं गई, आज किसके लिए लेकर गई? इंद्र के लिए लेकर गई। किसके लिए लेकर गई? मतलब रोज राज्य को भोग लगाओ, ये किसी की बात नहीं है। किसकी है? किसकी बात है ये? हमारी है। हम आप सब गलती करो, अब भी पकड़ जाओगी आप, अभी मैं पकड़ लूंगी थोड़ी देर में आप सबको, भले चुस्त सुंदर साथ हो, चुस्त भी चुस्त सुंदर साथ हो, अभी आप अंगुली ऊंची कर देना। रोज राज्य का तीनों टाइम भोग लगाती हो, सुबह को वाणी पढ़ती हो, सब सुंदर साथ वाणी पढ़ते हैं, तीनों टाइम भोग लगाते हैं, सुबह शाम, अ, ध्यान भी करते हैं, लेकिन जब घर में शादी का प्रसंग आता तो घर में किसको बैठाती हो? अंगुली ऊंची कर दिए, जिसने राज्य को बैठाया वो नहीं करेगी। भाई मैं कोई रटा रटा कर नहीं आई हूं, मेरे को राज्य याद दिला रहा तो मैं बोल रही हूँ, ये कोई अंदर रटने की बात नहीं है। घर में जब मंडप मुहूर्त होता, मंडप मुहूर्त होता, शादी का प्रसंग होता, तभी राज्य को भोग लगा दिया गणेश को। भाई राज्य को लगाती वो इतनी इतना नीचे हाथ रखे और गणेश को लगाती वो ऊंचे हाथ करे। छोड़ो छोड़ो बात छोड़ो, किसकी बात? हमारी तो है, मैं इंद्र की बात थोड़ी कर रही हूं। गोपिकाएं गई थी तो गोपिका कौन थी? तो हमारी तो बात है, किसकी होगी? कोई आज दूसरी थी, तब तीसरी थी क्या? तब पहली वाली थी, आज दूसरी है क्या? तब थी वो तो आज है, तब थी वो तो आज है। समझ में आया? मेरी बात को समझ में आया क्या नहीं आया? तभी गणेश को क्या लगाती हो? लापसी और मग, मूंग, मूंग क्या लगाती हो? तभी राज जी तो याद आते भी पता नहीं क्या उस पर मक्खी बैठती है, क्या बैठती, उसकी ओर हम ध्यान। मैंने अभी देखा मेरे जेठ के घर पे एक लड़के की, हमारे बच्चे की शादी थी, तभी मैंने देखा, पता नहीं ऐसे एक बाजोट पर या जो छोटी सी एक लकड़ी की पट, एक चौ, चौकी थी, उस पर भोग लगा दिया एक लापसी और मूंग का। फिर पता नहीं किसकी ओर हम लग गए, मंडप मुहूर्त की विधि की ओर लग गए। फिर वहां मक्खी बैठती थी, ये चिट्टी आ गई, ऐसे मक्खे भी आ गए, बहुत आ गए, इसी की ओर ध्यान भी, क्योंकि उसमें मैं बहुत गहरी बात बताने जा रही हूँ। भले आप गणेश का करो, लेकिन उसकी ओर आपका भाव क्या समझ में आ रहा है? सिर्फ एक फॉर्मेलिटी कर दी, उसकी ओर हमारी ध्यान भी नहीं रहती है। क्योंकि क्यों नहीं रहती है, कभी भी सोचा? सुंदर साथ जी, हम कभी भी गहराई में गए नहीं है। वो भक्ति प्रेम की भक्ति नहीं है, प्रेम लक्षणा भक्ति वो नहीं है, वो नौ प्रकार की भक्ति के अंदर आती है। जो ये भक्ति है ना, ये नौ प्रकार की भक्ति के अंदर आती है, उसके अंदर प्रेम नहीं उपजता।
ये कैसी भक्ति रहती है? सिर्फ कर्म, कर्मकांडों की भक्ति रहती है। उसके अंदर कोई विरह नहीं है, उसके अंदर कोई प्रेम नहीं है, उसके अंदर कोई दर्द नहीं है। बस एक, एक फर्ज की जो बंदगी होती है वही बंदगी हम उपासना या कर्मकांड हम कर लेते हैं। लेकिन उससे परे दसवीं जो भक्ति है, जो वल्लभाचार्य जी प्रेम लक्षणा भक्ति संसार में लेकर आए। कौन लेकर आए? वल्लभाचार्य जी। दसवां प्रकार की उस भक्ति में प्रेम मिला, प्रेम की सुगंधी आई, वो भक्ति आत्म भाव की भक्ति है। किसकी? जहां जब तक हम आत्म के धरातल पर नहीं जाएंगे तब तक हमारे अंदर ये सुगंधी भी, ये पहचान नहीं होगी। और उससे परे अनन्य प्रेम लक्षणा भक्ति इस संसार में कौन लेकर आए? प्रेम लक्षणा तो आई, उससे भी परे दिव्य परम धाम, बेहद से परे बेहद की भक्ति की प्रेम की धारा कौन लेकर आए? पूज्य वल्लभाचार्य जी। और उससे परे दिव्य परम धाम से श्री Prannath जी, अक्षरातीत पूर्ण ब्रह्म परमात्मा अनन्य प्रेम लक्षणा भक्ति लेकर आए। इसलिए सुंदर साथ जी, हमारी भक्ति है ये आत्म और परमात्मा की अंगी अंगनाथ की भक्ति है। ऐसी वल्लभाचार्य पुष्टि मार्ग में भी एक आत्म और सखी भाव की भक्ति है। और आज सुंदर साथ जी हम सब देख रहे हैं, जो मैं बात कर रही थी इंद्र की, किसकी? इंद्र की। तो आज करते हैं ना, तभी तो हम गणेश को ही बैठाते, तभी राज जी को नहीं बैठाते। पकड़ गए ना सब, पकड़ गए ना सुंदर साथ जी। तभी गोपिया ने क्या किया, दूध दही मक्खन लाला के लिए ले ले आई। लाला ने सोचा आज कोई अलग प्रसंग होगा गोपियों के घर में, या कोई आज अलग दिन होगा, कुछ आज होगा, क्योंकि गोपियां मेरे बिना एक पल नहीं रह सकती है, मेरे लिए कुछ भी तो लेकर आती आती, आज कुछ लेकर नहीं आई तो कुछ ही होगा। तभी पूछा कि गोपियां आज तुम सुबह से, मैं रोज ही आपके आंगन में खड़ा रह जाता हूं, आज रोज ही आप मेरे लिए कितना अच्छा अच्छा सुबह जल्दी उठकर कैसे मक्खन निकालती हो, दूध से मंथन करके, दधी मंथन करके, दही से मंथन करके मेरे लिए कैसे मक्खन निकालती हो, मेरे को रोज खिलाती हो, ऐसे मटके में लेकर भी रास्ते में आती हो, तो आज मेरे लिए क्यों कुछ नहीं लाई, आज क्या कैसा क्या दिन है कि मेरे को भूल गई। तब गोपियां तो भोली थी, गोपियां तो कौन गोपियां थी? हम थे। तो उसने बोला, क्या बोला कि लाला आपको तो, लाला आपको तो हम ग्यारह महीने और निन्यानबे दिन रोज ही भोग लगाती है, लेकिन एक दिन तो हमारे लिए भी होना चाहिए क्या? आज हे लाला, आज इंद्र का क्या दिन है? जो बारिश वो करता ने, आज इंद्र पूजा का दिन है। वो अन्न पानी घास सब वो उगाता है, घास को, और वर्षा भी वो करता है। जब वर्षा होती है तो अन्न पैदा होता है, ऐसे हमारा जीवन चलता है। तो लाला, हमारे जीवन की जो जरूरत पड़ती है वो चीज वस्तुएं सब इंद्र की कृपा से प्राप्त होती है। तो आज आप, आपको हम मक्खन, दही या दूध नहीं आपको आज खिलाएंगे, आज हम इंद्र की पूजा करेंगे। तब लाला ने बताया, लाला अंदर सोच भी रहा है, क्या सोच रहा है कि देखो परमधाम में राज्य के अंदर आवेश शक्ति भी बैठी है ना, सोच रही है देखो परमधाम में कितना बड़ा दावा किया था। अरे धनी, एक बार नहीं, कितनी बार भूल गई या नहीं भूली? भूल गई। किसकी बात है? ये वाणी की बात है। किसकी बात है? ये वाणी की बात है। सुंदर साथ जी, लाला अंदर से अपनी आवेश शक्ति से देख रहा है कि देखो इतने दिन में तो वो भूल गई, बह गई, अंदर रल गई, आज देखो इंद्र की पूजा कर रही है। तब लाला ने बोला कि अरे आपको पता ही नहीं, इंद्र बारिश नहीं करता, इंद्र अन्न को नहीं उगाता, इंद्र पानी नहीं देता, अनाज नहीं देता, ये सब गोवर्धन पर्वत दे रहा है। कौन दे रहा है? गोवर्धन पर्वत दे रहा है। श्री Prannath जी ने वाणी में बताया, ये कुलजम वाणी ने, ये ब्रह्म वाणी ने, सुंदर सा जी ये तारतम-वाणी में बताया कि गोवर्धन को ढांपिया, एक बूंद न हुआ दखल, लो आग पानी लोहा जरे, सोस लिया सब जल। क्या बताया? गोवर्धन को ढापिया, एक बूंद न हुआ दखल, आग पानी लोहा जरे, सोस लिया सब जल। यही बात भागवत में भी बताई गई और कुरान में भी बताई गई। कुरान में उसको हुद तूफान कहा गया। क्या कहा गया? कुरान में हुद तूफान कहा गया। और भागवत में शुकदेव मुनि ने वर्णन किया कि गोवर्धन पर्वत, लाला ने बताया गोपियों को, गोपियां कौन थी भूलना मत, कौन थी? हम थी। बार बार मैं याद दिला रही हूं कि हम थे और कोई नहीं थे। तो लाला ने गोपियों को बताया कि गोपियां, आज आप इंद्र की पूजा करने जा रही हूं। देखो गोवर्धन ऊपर घास उगता है और पानी भी उस पर ही पर, बारिश भी उस पर होती है। वही आज छाया जो छाई पड़ रही है, नीचे गाय बछड़े भी बैठते हैं, हम भी बैठते हैं। देखो फल भी वो देता है, फूल भी वो देता है, सब कुछ वही तो हमारा है। तो आप इंद्र की पूजा क्यों कर रही हो? तो उसने बोला कि लाला ये थोड़ी खाएगा, हम जब देवी देवता को धराते तो वो खाते या। बोलिए श्री, किसकी बात हो रही है? किसकी बात हो रही है? हमारी। किसकी बात? तब लाला लाला को बोला कि गोवर्धन पर्वत तो एक पत्थर, मिट्टी, कंकड़ या बालू या रेती के छोटे छोटे कण है, वो थोड़ी खाएगा। तभी लाला ने बोला, मुस, मंद मंद मुस्कुरा रहे, अरे आप आज अन्न, मेवा, मिठाई, अनेक प्रकार की वानगियां आप बनाइए तो सही, देख लेना आज न खाए तो आने वाले साल में आप मत उसकी पूजा करना, आप जो इंद्र की कर रही वही प्रवाह में आप जाना। तो आज गोपिका को बोला, गोपिका तो इतनी आनंदित, सब सबने वेशभूषा धारण कर ली। कैसी वेशभूषा? बहुत सुंदर, ऐसे सोले श्रृंगार सजकर, ऐसे सुंदर वस्त्र और आभूषण सजकर, गोपिका अनेक प्रकार के वानगी या मिठाई बनाकर बोल दिया लाला ने कि रोज तो आप छोटी सी थाली में लगाती हो ने, कितनी थाली में? एक छोटी सी थाली और इतनी कटोरी, ज्यादा तो लाला नहीं खाता ने, कौन खाते? हम खाते। ज्यादा धराएंगे तो लाला खा जाए तो हम छोटी सी राज्य के लिए छोटी सी थाली रखते हैं, हमारे लिए कितनी बड़ी रखते हैं। वहां भी हमारा भाव नहीं रहता ना, राज्य के लिए कितना भाव रहता। मैं एक एक बात को समझा रही हूं। तब लाला ने बोला, सखिया, लाला ने क्या बोला? अरे सखिया देखो, आप जब देवी देवता इंद्र की पूजा करते तब छोटी सी थाली में इतना सा छोटा सा पतीले में बनाते और भोग लगाते ना, आज इतना नहीं बनाना, क्योंकि गोवर्धन पर्वत तो बहुत विशाल है, उसका रूप तो बहुत विशाल है, बड़े बड़े माट मटके पतीले भर भर कर, और ऐसे छोटे से प्लेटफॉर्म पर नहीं समा पाएगा। कहा कर, क्या करना है? बड़ी बड़ी बैलगाड़ी में या घोड़े गाड़ी में सब भर के ऐसे ऊंट गाड़ी में अंदर लेके जाना है। और कहाँ लेके जाना है? गोवर्धन पर्वत के पास। तो गोपिका तो सुबह से जल्दी से उठकर मंगल प्रभात में उठकर जल्दी जल्दी सबने अनेक प्रकार की वानगियां मिठाई बनाई और कहीं बैलगाड़ी, कहीं घोड़ा गाड़ी, ऐसे कहीं मटके पतीले भर भर कर सबने सामान सेट कर दिए। सब वस्त्र आभूषण से सुसज्जित होकर गोवर्धन पर्वत पर पहुंची और वहां एक दरवाजा होता जब अंदर प्रवेश करने का, और लाला ने देख लिया, गोपिका ने तो मेरा मान लिया, चलो आज मेरे को तो गोवर्धन का रूप लेना पड़ेगा। तो लाला ने क्या रूप लिया गोवर्धन का? लाला के अंदर कौन सी शक्ति है मत भूलना, कौन सी शक्ति है? अक्षरातीत के आवेश और जोश और अक्षर की आत्म और गौलों की शक्ति। फिर लाला ने गोवर्धन का रूप लेकर दरवाजे के पास खड़े रह गए और बोला, सखिया आपकी कितनी कितनी गाड़ियां हैं जो भोग लेकर आई हो? कोई सखी बोली ये मेरी दो गाड़ियां हैं, कोई बोली मेरी तीन है, कोई बहु बहुत धनवान घर की सखी थी तो, तो पांच पांच गाड़ी लेकर आई थी। तो उसने बोला कि आप यहाँ खड़ी रह जाओ, फिर कतार बंद पंक्ति बंद अंदर जाओ और भोग लगाती जाओ, भोग लगाती जाओ, देखो आज लाला खा रहा है या नहीं। जो इस बार खा ले तो हर बार लगाना, इस बार ना खाए तो लगाना नहीं। ऐसे गाड़ा जो गाड़ी वो खाली होती जा रही है, वानगी मिठाई भोग लगाते जा रहे, लगाते जा रहे। लाला ने तो बहुत विशाल रूप ले लिया, सबकी वानगी मिठाई खाते ही जा रहे, खाते ही जा रहे, खाते ही। क्या खा रहे धनी? हमारे दिल का प्रेम खा रहे, मीठा मीठा प्रेम खा रहे। और सब मटका सब पतीला पूरी जो गाड़ी भर भर कर गोपियां ले, ले आई थी वो लाला खा गया। और जब वो परिक्रमा कर कर गोवर्धन की परिक्रमा दी ने सबने, फिर वापस लौटने के बाद उस तरफ आउट का दरवाजा उस तरफ होता ना, एंट्री का, एग्जिट और आउट दोनों अलग अलग होते ना, तो इस तरफ निकली तो वहां भी लाला खड़ा था। लाला ने पूछा क्या खाया या नहीं गोवर्धन ने? अरे लाला कोई दिन इंद्र ने तो इतनी थोड़ी सी में पतीले में या कटोरी में या थाली में हम हर साल भोग लगाती थी तो ये खाता भी नहीं था, ऐसे मंदिर में पड़ी रहता, पड़ा रहता था भोग, कभी भी इंद्र ने ये खाया नहीं था। आज तो माट के माट भर कर आए, सभी खा गया। कौन? गोवर्धन पर्वत, सभी खा गया गोवर्धन पर्वत। अरे सभी खा गया क्या?
लाला ने बोला, तभी गोपिया ने बोला सभी ने खा लिया। तभी गोपिका के मन में क्या आ गया, तो हम हर साल वही करेंगे। तो हम पहले क्या करते थे शरीयत कर्मकांड, पहले हमारी प्रारंभिक सीढ़ियां क्या थी, हम भी पानी, पत्थर, अग्नि, देवी देवता को पूजते थे ने। फिर लाला कौन, अक्षरातीत, उसने हमको क्या शुद्धि वाणी आने के बाद घर में, घर में जब वाणी आई तो हम क्या करने लगी, राज जी की सेवा पूजा करने लगी ने। उसके बाद पता चला कि अक्षरातीत हमारे प्राणों के नाथ है, ये अक्षरातीत वही तो हमारे प्रेम रूपी भोग को आरोग रहे, खा रहे। तो ये इंद्र के जो मर्दन उतारे, गर्व उतारे, और जब घर पे पहुंचे गोपिका को विश्वास आ गया। उस बात से यही समझना सुंदर साथ जी कि सब कुछ राज जी करवा रहा है, जो भी हमारे दिल में बात उठा रहे या प्रेरणा कर रहे वो राज जी करवा रहे। हमसे एक छोटे से पत्ते, एक तिनके भी हमसे हिलते नहीं है। हम सिर्फ एक कठपुतली है। कौन है? बस यही मान लो कि जैसे बत्तीस पुतली की पहले आता खबर है खेलने वाला एक जादूगर, तो बताते एक पुतली को ऊपर खींच दे, एक पुतली को नीचे ले जाए, दो को नीचे लाए, एक को हम देखते, पता है एक नट आता जादूगर बाजीगर, ऐसे हमारे बाजीगर अक्षरातीत हमको कठपुतली की तरह नचा रहे, हमारा कुछ चलने वाला नहीं है। जैसे घर में आई वो सब कुछ लीला खत्म करके उसके बाद नारद जी इंद्र के पास गए। नारद जी ने बोला कि इंद्र आज तो आपकी पूजा बंद हो गई, देखो आज किसकी पूजा हो रही है, गोवर्धन की हो रही है। उसने बोला कि अक्षरातीत पार ब्रह्म की शक्ति लाला के अंदर आई है, कृष्ण नाम के तन में आई है, तो देखो उसने उसकी पूजा शुरू करवा दी है। तो इंद्र के अंदर एकदम अंदर अग्नि और ऐसे ईर्ष्या और द्वेष प्रकट हुई। वो तो सीधे ही क्या अंदर से सोच लिया कि आज तो पूरे गोकुल को, पूरे व्रजमंडल को जल में विलीन कर देना है। तो ऐसे उसने क्या किया, क्या किया, प्रकोप किया और पूरे व्रजमंडल को जल में डुबा दिया इंद्र। लेकिन जैसे हमारे सिर पर कौन खड़े, मैं परसों भी बोला था, अक्षरातीत किसी की शक्ति है क्या मारने की? मैं एक बात आपको पूछूं, मारने वाले बड़े या जी हमको एक उगारने वाले बड़े?
उगारने वाले बड़े ने, मारने वाले का चलता नहीं है। सुंदर साथ जी, तो लीला क्या घटित हुई ब्रजमंडल में? पूरा जल बम्बाकार, पूरा जल से विलीन, पूरा ब्रजमंडल डूबने लगा। लाला को पता चल गया। सब ब्रजवासी गोप बाल के सखिया लाला के पास आई। लाला को पूछा कि लाला, हमने कल आपको किया था ने कि जब हम आपकी पूजा, आपने बोला कि गोवर्धन की पूजा करो, इंद्र की पूजा बंद करो, तो देखो हमने जो इंद्र की पूजा बंद की ने, तो आज इंद्र ने आज क्या बरसाया? प्रकोप किया। और आज बारिश वर्षा, मूसलधार वर्षा के बाद आज पूरा जल बम्बाकार पूरी वर्षा से विलीन हो गया जल में। लेकिन लाला ने गोवर्धन पर्वत को अपनी अंगुली के ऊपर उठा लिया। उसके अंदर कौन सी शक्ति थी? अक्षरातीत की आवेश शक्ति और गौलों की शक्ति और अक्षर की आत्म। सब ब्रजवासियों ने अपनी अपनी अंगुली का टेका दिया, सहारा दिया। उसने मान लिया कि हमने भी सहारा। कई बार हम भी मान लेते हैं कि देखो हम है तो राज्य है। हम क्या मानते हैं? हम है तो राज्य है, लेकिन पता ही नहीं कि हमको, बोलिए श्री Prannath, ये पता हमको नहीं है सुंदर साथ जी। लेकिन राज जी हमारी गरिमा, हमारी बड़ाई, हमारी महिमा, हमारी क्या इस संसार में बड़ाई है, ये राज्य जाहिर करने के लिए जैसे गोकुल के अंदर, ब्रजमंडल के अंदर गोप बालकों को शोभा दी कि बालकों, हे गोप बालकों, आप भी अंगुली का एक सहारा दीजिए। लेकिन लाला अकेले भी कर सकता था ने, बड़ाई किसको दी? गोप बालकों को दी। ऐसे धनी काम सब कुछ धनी करवा रहे, लेकिन आज बड़ाई किसको दे रहे हैं? मैं बताऊं, 18 दिन के बाद आपको कोई पूछेगा, 18 दिन के बाद आपको कोई पूछेगा कि 18 दिन तक आपने नाना मऊआ चौक में जो ये प्लॉट में एक खाली प-, पूरा ग्राउंड में चर्चा सुनी, तो आपने किसकी चर्चा सुनी? तो आप क्या बोलेंगे, राज जी की या ज्योत्सना बेन के मुख की? आप किसी को जवाब देंगे तो मेरा ही तो नाम लेंगे। भले मैं राज जी की ही बात कर रही हूं, लेकिन किसी को तो मेरा माध्यम बनाकर बोलेंगे ने कि वहां ज्योत्सना बेन चर्चा कर रहे थे, उसके मुख से हमने ये चर्चा। लेकिन पहले, पहले राज जी ने किसकी पहचान कराई? ये झूठे तन की करवाई ने, झूठे वजूद की। लेकिन जाहिर कौन रहे हो रहे? राज जी। जाहिर कौन हो रहे? अक्षरा तीत। लेकिन आपने सबको, सबने किसको पहचाना? मेरे को पहचाना ने, इसलिए राज जी ने किया। वाणी में भी बोल दिया, वाणी में भी छुपाई रखी।
कि सो तो दिया मैं तुमको, सो तो दिया मैं तुमको, जो खुले नहीं तुम भी, शुद्ध देवो मेरी ओरन को तो चले तुम्हारा हुक्म। राज जी ने क्या बोला वाणी में कि किसी के माध्यम से वाणी खुलने वाली नहीं है। हे ब्रह्मात्माएं, हे सुंदर साजी, संसार में जाओ और ये ब्रह्मवाणी को जाहिर करो, पूरे संसार में संदेश दो। जब मेरे को आप जाहिर करने के लिए निकलोगी तो आप जाहिर पहले होगी, पहले मैं तो जाहिर होगा ही होगा, लेकिन उसके साथ आपकी भी पहचान सबको होगी। तो सुंदर साथ जी, धाम धनी जाहिर तो हमको कर रहे हैं और करने वाले कौन है? क्योंकि बड़ाई किसको देना चाहते हैं? हमको। तो ऐसे गोवर्धन पर्वत की लीला आज हमने सुंदर साथ जी सुनी। फिर गोवर्धन को जो अंदर से एक इंद्र को अंदर से जो एक ईर्ष्या द्वेष और जो जल में पूरा विलीन किया, कृष्ण जी जान गए कि ये सब इंद्र का ही काम है। तब व्रजवासियों को नीचे बचा लिया, किसी को सुंदर साथ जी कुछ नहीं हुआ। और यह भी बताया कि काफिर लोग थे जो कृष्ण तत्व को मानने नहीं वाले थे, जिसने उसकी पहचान नहीं की वो लोग डूब गए, और जो जिसने पहचान की थी वो लोग बच गए। भागवत में बहुत सुंदर ढंग से वर्णन किया गया है, ऐसे Prannath जी की वाणी में भी वर्णन किया, ऐसे कुरान में भी वर्णन किया कि जो लोग काफिर थे, एक परमात्मा को मानने वाले नहीं थे, वो डूब गए और एक परमात्मा को मानने वाले लोग बच गए। ये दो रूपों से, दो अलग-अलग तरीके से बात जाहिर होती है। यहाँ भी हम अलग-अलग अवतार भगवान या देवी देवता की पूजा करते, थोड़ी देर अवतार को पुकारते, थोड़ी देर देवी देवता को पुकारते। देखो वो आते तभी उसको पुकार लेते, वो आते तभी उसको पुकार लेते, तो कौन किसको बचाएगा? जब एक ही परमात्मा को हम पुकारेंगे तो एक अक्षरातीत आ जाएगा, उसके बिना कोई इस ब्रह्मांड में सर्वोच्च इस संसार अक्षर अक्षर से परे अक्षरातीत ही है। तो यही बात गोवर्धन पर्वत से हमने जानी। गोवर्धन पर्वत या इंद्र की बात के आधार पर हमने जानी। इंद्र ने फिर क्षमा चाही, उसको पता लगा कि यही अक्षरातीत, यही पूर्ण ब्रह्म है, उसने क्षमा चाही। लेकिन सुंदर साथ जी, अक्षरातीत ने ब्रह्मा जी को क्षमा नहीं किया था, इंद्र को क्षमा कर दिया। क्यों? क्यों क्षमा कर दिया? ब्रह्मा जी ने अपने अंग जो लाडले थे गोपाल के, या बछड़े गाय, उसको चुरा लिया था ने, उसको गुफा में बंद कर दिया था ने। उसने क्या किया? सबको सात दिन और आठ रात, कितना? सात दिन और आठ रात तक सब बालाजी के साथ रही ने। समझ में आ गया? सात दिन और आठ रात बालाजी के साथ रही। ऐसे घर के सासू ससुरा ससुर या घर के रिश्ते परिवार पति बच्चे, ऐसे माया से हम छूटने वाले नहीं थे। तो राज जी ने गोवर्धन पर्वत के माध्यम से या इंद्र के माध्यम से क्या बताया? जो ये कार्यक्रम राज जी ने नहीं किया होता तो आप भी सात नहीं अठारह दिन राज जी के चरणों में नहीं रह पाते। ये धाम धनी ने कारण उपजाया है। जैसे गोपाल के और जो ब्रज बधुएं थी और गोपिकाएं थी, रोज बहाना कर कर जाती थी ना बालाजी को मिलने के लिए। सास की बीक रहती थी, ससुर की बीक रहती थी, पति की बीक रहती थी, डर रहता था ना सुंदर साथ जी। ऐसे कहीं बहाना कर कर तो पानी भरने के लिए चली जाती थी, फिर गिरा कर फिर मटका लेकर जाती थी ना। तो आज आप भी ऐसे आए दो घंटे के लिए एक गलत बोलकर आए तो थोड़ी आ सकते हैं। ये राज जी ने क्या किया? ये कारण, ये बहाना ढूंढा और अठारह दिन आपको एक गोवर्धन पर्वत नीचे धामधनी ने सब विलीन हो गया। कैसे? जैसे वो जल बम्बा का, वो जल में विलीन हो गया था ना पूरा संसार। तो आज आप एक गोवर्धन पर्वत के नीचे बैठे हो सब आत्माएं, तो आप धामधनी के चरणों में पहुंची और संसार के जीव आज कहीं सोए हो गए। तीन से पांच तक क्या करते हैं संसार के जीव? क्या करते हैं? सोए हो गए ने। मैं चौबीस घंटे वाली या बारह घंटे वाली नींद को नहीं कह रही हूं, समझ में आ रहा है? किस नींद की बात कर रही हूं मैं? अरे बारह घंटे की नींद तो सुबह को नींद उठ भी जाती है। जो हजारों साल से ये शरीर रूपी कब्र में, जो जीव अज्ञानता रूपी नींद में जो सोते आ रहे हैं ने, उसको कभी भी परमात्मा का पता पहचान नहीं हुई थी। वो आज संसार के जीव बेचारे कई अज्ञानता रूपी अंधकार की नींद में सोए हैं। वो बेचारे अपने काम बिजनेस में मस्त है। आज धाम धनी ने उसने जल में विलीन किया, संसार एक जल तो है मोह रूपी, क्या जल है? मोह रूपी जल में सबको विलीन कर दिया और आज आपको सबको बचा के धामधनी ने उसके चरणों में अपने उस सब आत्माओं को अपने चरणों में रखा। ऐसे गोवर्धन पर्वत की लीला को क्या करूं, एक घंटे चला गया, मेरे को तो रास में आज लेके जाना था। कोई बात नहीं राज जी, जो भी करे वो उसके हाथ की बात है, हम तो हाथ हुक्म के, मैं तो ये बोल दूंगी अठारह दिन के बाद। हम आगे बढ़े। उसके बाद मैंने बोला था कि कई लीलाएं हुई, अघासुर बगासुर, कल हमने शकटासुर और तृणाव्रत की लीला तो देख ली थी। उसके बाद एक Prannath जी की वाणी की मैंने बोला ना, पहले हम वाणी को स्थान देंगे, पहले प्राथमिकता वाणी को देंगे। Shri-Prannath जी ने रास ग्रंथ में अनुकरण लीला में, रास ग्रंथ में अनुकरण लीला में यक्ष कुबेर, एक यक्ष कुबेर हो गए, उसके दो पुत्र नल कुबेर और मणिग्रीव हो गए। वो दो पुत्रों की जो बात आती है वो वाणी में भी दी गई है, तो वो प्रमाण भागवत में भी दिया है। तो भागवत के आधार पर लीला जानते जानते Prannath जी की वाणी और भागवत का एक समांतर करके आप ये बात दोनों लेकर साथ में चलेंगे। हम आगे बढ़े। सुंदर सा जी और भी एक लीला घटित होती है। यशोदा जी के घर में, ऐसे तो पूरे गोकुल गांव में बहुत गायें थी, मैंने पहले दिन भी बात रखी थी ब्रजलीला के दिन। तो गाय होती तो दूध भी बहुत होता ना, दोहन करते तो दूध भी बहुत बड़े बड़े पतीले, ऐसे चार मुख वाले चूल्हे, चरी चूल्हे बोलते उसको, क्या बोलते? चरी चूल्हे। उस पर बड़े बड़े मटके, तभी मिट्टी के मटके होते थे, मिट्टी के। तो मटके में दूध गर्म हो रहा है, दूध उबल भी रहा है, उबल कर नीचे गिर रहा है। क्या हो रहा है? नीचे। और जसोदा के गोद में कान्हा है, जसोदा के गोद में कान्हा है। माता जी का पहले कहाँ ध्यान जाता? मैं किसकी बात कर रही हूं? राज्य की सेवा चलती और हमारा ध्यान कहाँ रहता? किचन की। यह किसकी बात है, भागवत की या हमारी? अब तक हम किस आधार पर सुनते आ रहे थे? मेरे को पता ही नहीं, मैं घर पे नहीं पढ़ती, बस अभी राज जी बताते तो मैं बता देती। मैं, मैं सच कह रही हूँ, मैं घर पे कुछ नहीं पढ़ती, बस राज जी बता देते तो मैं बता देती हूँ आपको। ये कोई भागवत में भी नहीं लिखी है तो मैं कैसे बताऊं? जो मैं समझा रही हूँ वाणी के माध्यम से भागवत में नहीं लिखी है सुंदर साथ जी।
सुबह को हमारा ध्यान मंदिर में बैठे हमारी सुरता रहती कहाँ? किचन की ओर के चाय बनानी, भाकरी बनानी या झाड़ू पोछा, बच्चों का नाश्ता, लंच, हमारा ध्यान कहाँ रहता? या दूध वाला आ गया या जो भी सुबह को आ गया तो हमारा ध्यान बाहर की ओर होता। एक बार भोग लगाते मंदिर में, फिर बच्चों को बोलते जाओ जाओ तो दूध उबल नहीं रहा ने, जाओ चाय बन रही उबल नहीं रही है ने, बोलते ना हम। हमारा कई बार ऐसा हो जाता, उठने में देरी हो जाती, तभी उठने में देरी हो जाती, तभी हमारा ध्यान किचन की ओर चला जाता। सुंदर साथ जी, तो दो काम साथ में मत करो ने, ऐसा करो पहले किचन का खत्म कर लो, उसके बाद क्या करो, राज्य की सेवा, लेकिन शांति से करो। हमारा मन एक ही जगह एकाग्रता कॉन्सेंट्रेशन के साथ राज्य के, मैंने पहले दिन भी रोते रोते बताया था कि सुंदर साजी भले 10 मिनट ही मंदिर में बैठो, लेकिन इतनी लगन के साथ, इतनी जिज्ञासा, इतना विरह और इतना प्रेम भरकर बैठो कि एक ही पल में राज्य का दीदार हो जाए। भले अनुभूति तो होनी ही चाहिए, अंतिम में करो नहीं, यहाँ समय की कोई मर्यादा नहीं है, भले ही थोड़ी देर के बाद करो, लेकिन माता का ध्यान पहले दूध में रहता ने, माया पहले दिखती। हम हमारे अंदर भी क्या होता है, माया पहले दिखती, राज जी को साइड में कर देते ने। ऐसे माता जी को वो दूध उबल रहा है, भाई इतनी गायों का दूध पतीले में उबल जाता है, ये थोड़ी सहन होता। तो दूध की ओर ध्यान गया, लाला गोद में है, ऐसे नीचे छोड़ दिया ना जल्दी जल्दी, उसकी ओर ध्यान भी नहीं है। लाला ने देख लिया कि माँ को मैं बार बार संसार की ओर से, ध्यान से सुनना, मैं और बात गहराई में ले जा रही हूँ। लाला ने बोला कि मैं बार बार ऐसे कार्यक्रम कराकर, बार बार संसार की ओर से निकाल कर, कीचड़ की ओर के निकाल कर, मैं अपनी लाला ने लाला को माँ ने गोद में नहीं लिया, माँ ने लाला को गोद में नहीं लिया, लाला ने माँ को गोद में लिया है। बोलिए श्री Prannath. समझ में आया? समझ में आया? पीछे समझ में आ रहा है? जसोदा ने माँ, जसोदा ने लाला को गोद में नहीं लिया, लाला ने जसोदा को गोद में लिया है। समझ में आया? पूरे ब्रह्मांड को किसने धारण किया है? अक्षरा तीत ने धारण किया ना पूरे ब्रह्मांड को। उसकी शक्ति या उसके हुक्म से सब कुछ चल रहा है। कुछ किस किस छत्र छाया में हम आज जी रहे हैं, कुछ किसके हुक्म से हम आज जी रहे हैं?
अक्षरातीत के। तो पूरा संसार, ये भरतखंड या पूरा जो भी ले लो, तो उसकी गोद में तो हम बैठे, उसकी छत्र छाया में तो हम बैठे, लेकिन उसकी छत्र छाया को छोड़कर हम संसार की ओर जाते तो दुख होता कि नहीं होता? संसार क्या देने वाला है? दुख। संसार में क्या भरा है? असत, जड़ और दुख, आदि व्याधि और दुख। और परमात्मा के चरणों में क्या है? प्रेम, आनंद और शांति। तो जितनी बार हम संसार की ओर जाएंगे तो दुख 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 आएगा या नहीं आएगा? फिर हम सिर ऊपर रुमाल ओढ़कर दुख दुख के मारे रोते रहते हैं, तो दोष किसका है? हमारा है ना। लाला बार बार अपने गोद में ले रहा है, हम बार बार संसार की ओर जा रहा है। माता ने ऐसे ही लाला को नीचे रख दिया और क्या किया, दूध की ओर देखा, लेकिन दूध तो उबल नीचे गिर गया था, उबल कर दूध भी हाथ में नहीं आया और लाला भी हाथ में, दोनों की ओर छूट गए ना। हमारा राज्य की ओर भी ध्यान नहीं रहा और किचन की ओर भी ध्यान नहीं रहा ने। इससे पहले एक राज्य का करो, फिर किचन का करो, या घर का करो, परिवार पति का करो, तो दोनों की ओर ध्यान रहता ने। तो और आगे क्या लीला हुई, Shri-Prannath जी ने वाणी में बताया सुंदर साथ जी कि आगे क्या लीला हुई। माता जी अंदर से एक क्रोध में, ये यहाँ वाला तो क्रोध नहीं, प्रेम वाला, क्योंकि जिसके घर में अक्षरातीत की और गौलों की शक्ति की लीला हो रही है, तो यहाँ वाला क्रोध और अहंकार नहीं, लेकिन प्रेम वाला अंदर से थोड़ा क्रोध आ गया, अंदर गुस्सा आ गया, थोड़ी तमतमा उठी, अंदर से तमतमा उठी जसोदा जी, और लाला को ऐसे पकड़कर रस्सी से, जो उखल होते ना, उसको हिंदी में उखल बोलते हैं, उसके साथ लाला का पैर बांध दिया, लाला का रस्सी को लेकर उसके साथ बांध दिया। पहले बांधने लगी, Prannath जी ने बताया वाणी में माता यशोदा, लेकिन लाला बंद नहीं रहा, रस्सी टुक्की पड़ रही है ना, कम पड़ रही है, क्या पड़ रही है, कम पड़ रही है। फिर दामड़ा लाते हैं, दामने से बांधने, रस्सी को बांधने के लिए फिर कम पड़ रही है। लाला ने सोचा कि माँ को बहुत श्रम पड़ रहा है, माँ माँ को बहुत परिश्रम हो रहा है, दुखी हो रही है, कितनी मेहनत करेगी, कितना प्रयास करेगी। तो फिर रस्सी पूरी हो गई, लाला को उखड़ के साथ बांध दिया। फिर क्या लीला हुई आगे Prannath जी ने वाणी में बताया कि लाला तो ऐसा नटखट छलिया था ने, लाला ने और आगे लीला करनी थी। मैंने अभी बताया कि अक्ष के यक्ष कुबेर के दो पुत्र थे, मणिग्रीव और नल कुबेर।
वो एक बार पौराणिक एक कथा है कि एक बार वो सरोवर में स्नान करे थे दोनों। कैसे स्नान कर रहे थे? ऐसे शराब मदिरा लेकर मस्ती में झूम रहे थे। उसको पता ही नहीं था अपनी शरीर और अपनी तन की ओर। नग्न स्नान कर रहे थे और मदिरा के नशे में पास में से नारद जी पसार हुए तो नारद जी की ओर देख के उसने प्रणाम नहीं किया। नारद जी अंदर से एकदम क्रोध में आ गए और उसने श्राप दे दिया यक्ष कुबेर के पुत्रों को कि जाओ, आप जैसे एक नग्न खड़े होकर आप स्नान करके खड़े हो, ऐसी स्थिति में आप पेड़ बनोगे, वृक्ष बनोगे, जाओ। उसने श्राप दे दिया तो दूसरी बार जन्म लेकर ये वृक्ष की योनि में आए और मणिग्रीव और नल कुबेर बने, दोनों पेड़ वृक्ष बने। और जब उखल के साथ लाला को बांध दिया था तो दो काम लाला को करना था। उसका नाम श्री Prannath जी ने वाणी में बताया और भागवत में भी बताया है। मैं दोनों सेम करके बता रही हूँ। यमला और अर्जुन, उसका नाम क्या था? वृक्ष का नाम। उसके अंदर शक्ति किसकी थी? जीव किसका था? मैं कई बार अपनी चर्चा में बताती हूँ कि चार खान या छह खान की योनि है। मैंने पहले दिन भी चर्चा में बताया था कि जो उद्बीज, उद्बीज नाम की एक योनि है, वृक्ष, वृक्ष में भी चेतन है लेकिन सुसुप्त अवस्था में है, सुसुप्त अवस्था में है। तो नल कुबेर और मणिग्रीव पेड़ के वृक्ष के रूप में जन्म लिया था, उसके अंदर भी चेतनता थी लेकिन सुसुप्त अवस्था में थी। जब उखल के साथ जो बांधा था लाला ऐसे ऐसे पैर घसड़ कर जब उखल वहां तक पहुंचा, कहां तक? जो यमला और अर्जुन दोनों जो पेड़ थे उसके बीच में फंस गया, उसके बीच में फंस गया। और दोनों पेड़, लाला के अंदर तो कितना बल है, कृष्ण के अंदर, जिसके अंदर परम अक्षरातीत की आवेश शक्ति है, तो दोनों पेड़ नीचे गिर गए और उसके यमला अर्जुन के पेड़ के अंदर मणिग्रीव और नल कुबेर दोनों पुरुष प्रकट हुए और दोनों को मुक्ति मिली। किसके माध्यम से? अक्षरातीत की आवेश शक्ति और अक्षर की आत्म और गोलोक की शक्ति भी थी, लेकिन अक्षरातीत ने उसको, उसका उद्धार किया। ये बात भी आई तो दोनों काम हो गए। और उसके बाद एक और भी लीला हुई, जमुना जी के, यमुना जी के एक नदी के तट पर जब एक बार लाला गए कृष्ण जी के रूप में, तब ये पानी विषैला था, विष रूप था, क्योंकि अंदर जो नागदमन की हम बात सुनते आ रहे हैं ना अभी तक, तो विषैला था पानी, तो उसको एक रमणीक द्वीप नामक जो समुद्र भागवत में बताया है कि उसको नाग को, एक सर्प को दूर करके उसको बोला कि जाओ रमणीक द्वीप जो नाम के समुद्र उसमें चले जाओ, यमुना के जो जल है उसको विष रूप अलग कर उसको विष रूप से मुक्त कर दिया और अमृत बना दिया। ये भी लीला हुई, वो किसके माध्यम से हुई? अक्षरातीत की आवेश शक्ति के माध्यम से हुई। और उसके बाद अंतिम में एक लीला है, मैं विस्तार से इसलिए नहीं बता रही हूँ क्योंकि आज सुंदर साथ जी बहुत लीलाओं को रखना है। राज जी पता नहीं कितनी लीलाओं को रखे, कितनों को छोड़े, ये उसके दिल की बात है, मेरे को भी पता नहीं है। उसके आगे की एक अंतिम की लीला को हम जानकर हम रास की ओर प्रयाण करें, योग माया ब्रह्मांड की ओर प्रयाण करें, महारास की ओर, दिव्य लीलाओं की ओर प्रयाण करें। तो उसकी एक और लीला है, Prannath जी ने वाणी में बताया है, इसलिए दिल में और बात एक उठी कि वो बात को भी ले ले, क्योंकि वो बात रास में भी आएगी। जो कुमारी का सखियाएं थी, सुखदेव मुनि ने भागवत में वर्णन तो किया। मैं बार बार भागवत की बात इसलिए ले रही हूँ कि सुंदर साथ जी सुखदेव मुनि ने भागवत में दसवें स्कंद में जो अखंड ब्रज और रास की लीलाओं का वर्णन किया, दसवें स्कंद में उनतीस के ले, उनतीसवें अध्याय से लेकर पैंतीस तक, पैंतीस तक जो वर्णन किया, उसमें उनतीसवें अध्याय में जो बात बताई गई है, सुखदेव मुनि पांच अध्याय में वर्णन करके वहां क्यों रुक गए, ये बात मैंने परसों भी ली थी। आज मैं ज्यादा वर्णन नहीं करूंगी क्योंकि Shri-Prannath जी ने वाणी में बताया कि सुखदेव मुनि बेहद तक पहुंचे, अक्षर की योग माया ब्रह्मांड बेहद भूमिका तक पहुंचे, परम धाम की दिव्य भूमिका का उसके बारे में उसने नहीं, वो जान नहीं पाए। सुखदेव मुनि Shri-Prannath जी ने बताया गुजराती प्रकाश गुजराती में इकतीस नंबर के प्रकरण में के पात्र विना तुम पामिया, मुनि जी का करो दुख, आज लगे इन ब्रह्मांड में किन लिया है सुख।
मुनि जी हमारा कागज तुम साथे आइया, खबर हद बेहद की देकर तुमको पठाया। सुंदर सा जी में दो चौपाई श्री Prannath जी की वाणी के आधार पर इसलिए रखी कि आपको, आपके सामने कोई आज वैष्णव जन या कोई भी आत्मा आपके सामने आए। मैं परसों भी बात रखी थी, कई मतपंथ वाले कृष्ण तत्व को लेकर बात तो कर रहे हैं, लेकिन आप रहस्य, आप वेद तब खोल पाएंगे जो मैं बात समझाने जा रही हूँ, उस पर आप ध्यान देना। श्री Prannath जी ने बताया कि रास के पांच अध्याय में वर्णन करके सुखदेव मुनि वहां क्यों अटक गए। मैंने परसों भी बताया था कि कई ग्रंथ के ग्रंथ की रचना हो जाए, लेकिन महारास का अखंड भूमिका का वर्णन कभी भी पूरा नहीं होता। लेकिन पांच ही अध्याय में सुखदेव मुनि ने क्यों वर्णन कर दिया। और परीक्षित, हाँ वो आत्माएं ये भी आपको जवाब देगी कि भाई परीक्षित ने प्रश्न कर दिया, परीक्षित के अंदर संशय हुआ ने जब वर्णन करने बैठे सुखदेव मुनि, तभी परीक्षित को बताया था कि परीक्षित ये बेहद की बातें हो रही है, ये अखंड तत्व की बातें हो रही है, आप संशय बीच में मत करना, आप बस सुनते जाना, आप संशय नहीं करना। जो आप संशय करेंगे तो कहने वाली जो जोश की शक्ति अंदर की है वो बीच में से टूट जाएगी। जो आ रही है जोश की शक्ति, सुंदर सा जी ये वर्णन ये धरातल पर नहीं होता। समझ में आ रहा है? समझ में आ रहा है ये शक्ति? इसलिए मैं बार बार बोलती हूँ कि बीच में बात मत करना, इधर उधर आपकी नजर मत ले जाना। ये बात अक्षरातीत की शक्ति से हो रही है। तभी सुखदेव मुनि ने परीक्षित को बताया कि आप बीच में संशय मत करना। लेकिन पांच अध्याय के बाद परीक्षित ने प्रश्न कर दिया, ये क्यों कर दिया? ये Prannath जी ने जवाब दिया। ये भेद को समझना। आज लोग भागवत करके बता रहे, हमारे Nijanand संप्रदाय में भी बता रहे हैं, लेकिन ये भेद खोलिए। मैं ये कह रही हूं, जब भेद खोलेंगे तभी तो सबको पता लगेगा। समझ गए? सिर्फ भागवत की बातें करने से किसी को पता नहीं लगेगा। Prannath जी की वाणी को साथ में लेकर जब भेद खोलेंगे तभी तो पता लगेगा कि ये बात Prannath जी ने क्यों रखी। Prannath जी ने इसलिए सुंदर साथ जी ये बात रखी कि जहां सुखदेव मुनि अटक गए उसके आगे वर्णन रास का नहीं कर पाए। उसने बोला कि भाई हद के जीव बेहद की बात इतनी तो जान ली। उसने बोला परीक्षित को सुखदेव मुनि ने कि हे परीक्षित, तू राजा के राजा भये, मैं जोगी के जोगी भया। कहने वाला उठ गया। क्या बोला? कहने वाला उठ गया। परीक्षित को यह संशय हुआ, ध्यान से सुनिए, कि अरे सुखदेव मुनि एक ब्रह्म की बात कर रहे, कृष्ण तत्व की बात करे और इतने इसके साथ उसके साथ इतनी गोपिकाएं रास रमण कर रही है तो कैसे ब्रह्मचारी? संशय हुआ ने। सुंदर साथ जी, कभी भी ब्रह्म के बारे में संशय मत करना। ये ब्रह्म है, हम एक जीव है। ये ब्रह्म है, हम एक जीव है। हम भी जीव के धरातल पर जितनी बातें सोचेंगे कभी भी बेहद में नहीं जा पाएंगे। इसलिए मैं परसों भी बता रही थी कि शरीर से ऊपर उठना, जीव से ऊपर उठना, जब हम ध्यान लगाते ने, मैंने बात रखी थी कि पहले विरह में डूबना, दर्द में डूबना, उसके बाद जब प्रेम प्रकट होगा, जब ध्यान लगाएंगे तो ध्यान में सुंदर साथ जी मन बुद्धि अंतस्करण या जीव के धरातल से ऊपर जब हम आत्मा के धरातल ऊपर जाएंगे तभी बेहद की बात समझ में आएगी और उसके बाद परमधाम की बात समझ में आएगी। सुंदर साथ जी, हम बेहद में ही रहेंगे तो परमधाम की बात समझ में नहीं आएगी। उस बात से यही जानना है आपको, यही उद्देश्य मेरे को बताने का कि विचार कीजिए, परीक्षित के अंदर ये प्रश्न हुआ तो जीव के अंदर संशय हुआ ने, तो आत्मा की जो कहने वाली जोश की एक शक्ति थी वो टूट गई, वो आगे नहीं कह पाए। ये Prannath जी ने बताया आगे, जहां भागवत में सुखदेव मुनि ने 5 अध्याय में रास का वर्णन वहां सीमित कर दिया, आगे नहीं कह पाए। वो बात श्री Prannath जी ने आगे बताई कि जहां इस ब्रह्मांड का ज्ञान, इस ब्रह्मांड का ज्ञान जहां अटक गया, जहां सीमित हो गया, वो ज्ञान अक्षरातीत, कान खोलकर सुन लीजिए, अक्षरातीत श्री Prannath पूर्ण ब्रह्म परमात्मा भागवत द्वापर के अंतिम में आ गया था, लेकिन उसके बाद अंतिम धर्म ग्रंथ निष्कलंक बुद्ध स्वरूप, बुद्ध स्वरूप श्री Satguru धणी श्री देवचंद्र जी और कल्कि स्वरूप श्री Prannath जी, ऐसे निष्कलंक बुद्ध स्वरूप श्री Prannath जी आखिर में बुद्ध और कल्कि स्वरूप बनकर आखरुल इमाम मेहंदी कहो या विद्या अभिनंदन बुद्ध निष्कलंक स्वरूप बनकर आखिर धर्म ग्रंथ, आखिर धर्म ग्रंथ, ये अंतिम धर्म ग्रंथ शास्त्रों की भाषा में उसको ससम Veda आत्मवेद कहा गया। ऐसे Nijanand संप्रदाय की पद्धति में उसको कुलजम वाणी, अखंड वाणी, श्री तारतम-वाणी, श्री ब्रह्मवाणी, श्री स्वरूप साहेब कहा गया। ऐसी वाणी उतरी श्री Nijanand संप्रदाय में। उसमें बताया क्या संसार का जो पूरा ज्ञान है, ये संसार का पूरा, ध्यान से सुनिए सुंदर साथ जी जो मैं बताने जा रही हूं। संसार में सृष्टि के प्रारंभ में चार Veda आया था, मैं पहले दिन भी बताया था। चार Veda के बाद उसके व्याख्यान ग्रंथ, छह शास्त्र, उसके बाद अठारह पुराण, एक सौ आठ उपनिषद, उसके व्याख्यान ग्रंथ और छह शास्त्र, अठारह पुराण, और आगे जाए तो भागवत, अठारहवां पुराण भागवत, श्रीमद् भगवत गीता, रामायण, अभी मैंने नाम लिया बृहद सदाशिव संहिता, माहेश्वर तंत्र, पुराण संहिता, बुद्ध गीता, बुद्ध स्तोत्र, भविष्योत्तर पुराण, भविष्य पुराण, ऐसे कई धर्मशास्त्रों की रचना हुई। ये द्वापर के अंतिम में हो गई, लेकिन उसके बाद अंतिम में गीता भी उतर गई ने कुरुक्षेत्र में। लेकिन मेरे का कहने का आगे का यही भाव है, उसके बाद अंतिम धर्म ग्रंथ ये वाणी इस संसार में आई हुई Nijanand संप्रदाय में, तो चार Veda ओं का सार, चार Veda ओं का सार, छह शास्त्रों का सार, एक सौ आठ उपनिषदों का सार, सत्रह पुराणों का सार, सत्रह पुराणों का सार, भागवत ग्रंथ अठारहवां पुराण दसवें स्कंद में समा गया। किसमें समा गया? चार Veda, छह शास्त्र, एक सौ आठ उपनिषद, उसमें प्रमुख उपनिषद ग्यारह है, ग्यारह प्रमुख उपनिषद है, और सत्रह पुराण, ये सबका सार तत्व अठारहवां पुराण भागवत में समा गया। और भागवत में भी दसवें स्कंद में सुखदेव मुनि ने सुंदर साथ जी पूरा दसवें स्कंद में नेव अध्याय में, नेव मतलब नब्बे अध्याय में समाविष्ट कर दिया। नब्बे अध्याय में पैंतीस ब्रजलीला के अध्याय और पांच, पैंतीस में से सुंदर साथ जी जो पांच अध्याय है वो रासलीला के, वो तीस अध्याय है वो ब्रजलीला के, उसमें पांच अध्याय में रास में रास का वर्णन समाविष्ट कर दिया। तो चार Veda, छह शास्त्र, 108 उपनिषद और 17 पुराण, सबका सार भागवत के 10वें स्कंद में 90 अध्याय, उसमें भी 30 अध्याय, उसमें 30 में 10 30 व्रजलीला के, 5 रास लीला के, उसमें संपूर्ण संसार के ज्ञान, 14 लोक के संपूर्ण ज्ञान उसमें समा गया। उसके आगे कोई संसार में बात लेकर नहीं आए। तो जहां सुखदेव मुनि अटक गए रास का वर्णन करने के लिए, परीक्षित ने प्रश्न कर दिए, वहां से श्री Prannath जी ने इस संसार में अंतिम धर्म ग्रंथ ये वाणी लेकर आए। और वाणी में जहाँ सुखदेव मुनि अटक गए पांचवें अध्याय, पांच अध्याय में, वहां से पहला ग्रंथ हमारी जो ये Nijanand संप्रदाय की जो पद्धति में सुंदर साथ जी हमारा जो सिद्धांत है उसमें हम जो हमारा आराध्य इष्ट रूप में हम जो वाणी की सेवा पूजा करते आ रहे हैं, वो वाणी में सुंदर साथ जी पहला ग्रंथ रास ग्रंथ है। ये वाणी का अवतरण होगा तभी मैं बताऊंगी। ये रास ग्रंथ जहाँ सुखदेव मुनि अटक गए, वो रास ग्रंथ, वहां से रास लीला प्रारंभ हुई। वो रास लीला की ओर हम आगे जा रहे हैं। तो पहला ग्रंथ रास, जिसमें लीला का वर्णन सुखदेव मुनि भागवत में नहीं कर पाए, वो आगे श्री Prannath जी ने रास ग्रंथ में किया। वो हम आज विस्तार से सुनेंगे, आप ध्यान से सुनिए। बोलिए श्री Prannath. तो हमारी बात आधी वहां रही जो कुमारी का सखिया, कौन कौन सखिया? अंतिम में हम भागवत के आधार पर कुमारी का सखिया ये कात्यायनी देवी को का कार्तिक मास में, कार्तिक मास में कात्यायनी देवी का व्रत करती थी। वो भी नग्न स्नान करती थी, व्रत करती थी और रोज स्नान के टाइम तो कृष्ण के रूप में अक्षरातीत की आवेश शक्ति जो अक्षर की आत्म लीला करी थी गोकुल ब्रज में, वो बहुत टाइम से देखते आ रहे थे। और दो कारण था। क्या कारण था? दो कारण था कि उसकी जो एक लाज मर्यादा शर्म को दूर कर उसके जो एक वस्त्र की लीला है, एक यही कारण था। वो दूसरा कारण यह था, श्री Prannath जी ने वाणी के आधार पर भी बताया कि सुखदेव मुनि ने ये कुमारी का सखियाओं का वर्णन भागवत में नहीं किया है। चौबीस हजार जो ईश्वरी सृष्टि बेहद से आई वो वर्णन भागवत में नहीं है। तो श्री Prannath जी ने बताया कि ये वर्णन मैं क्यों न करूं, ये वर्णन मैं क्यों न करूं। तो चौबीस हजार जो कात्यायनी देवी के व्रत करके कुमारी का जो सखियाएं थी उसका, उसकी जो लाज और मर्यादा और शर्म दूर करके एक दिन कृष्ण जी गए यमुना नदी के किनारे पर। ये गोपिकाएं चौबीस हजार स्नान कर रही थी, अपने वस्त्र किनारे पर रखकर कृष्ण जी आए। बहुत टाइम से ऐसे नग्न स्नान कर रही थी। कृष्ण जी ने दिल में सोचा कि उसकी लाज मर्यादा और वरुण देव के साथ जल में वो स्नान करी वो भी दूर करना है। और मैंने एक बात परसों भी रखी थी, जैसे हमारे साथ कोई कोई दिन गोकुल में कुमारी का सखिया भी हमारे संग रहती थी, तभी भी वायदा वचन किया था राज जी ने कि तुम्हारे साथ में एक दिन लीला करूंगा, लेकिन आज नहीं। तभी भी मैंने बात रखी थी, आज भी दूसरी बात मैं जोड़ रही हूं। आज दो कारण है। कृष्ण जी आए, उसने देखा उसके वस्त्र लेकर कदम के पेड़ पर चढ़ गए। नीचे से गोपिकाएं नहाने के बाद बाहर किनारे पर तट पर आई। उसने देखा अपना वस्त्र नहीं है, ऊपर देखा तो कदम के पेड़ पर कृष्ण जी सबके वस्त्र लेकर चढ़ गए। तो बोला, हे लाला, हे कृष्ण, हमारे वस्त्र लेकर क्यों ऊपर चढ़ गए? तभी उसने बोला, कृष्ण जी ने कि गोपिकाएं ऐसे नग्न स्नान नहीं करना चाहिए, क्योंकि आप Veda और पुराणों की मर्यादा के विरुद्ध जा रही हो। Veda और पुराणों में लिखा गया है कि न नग्न स्नान या तो कभी भी नग्न स्नान नहीं करना चाहिए। तभी गोपिकाओं का जो अंदर का एक समर्पण, जो एक प्रेम भाव होना चाहिए, यह समर्पण ये चौबीस हजार कुमारिका के अंदर नहीं था। इसलिए बालाजी ने दो लीला करनी थी, उसके साथ और एक वायदा भी करना था। तो गोपिका ने कॉल किया और पूछा कि लाला हमारे साथ कब लीला करेंगे? तभी लाला ने बोला कि पहले तो बाहर आ जाओ, अपने अपने वस्त्र ले लो और मैं आपके साथ समय आए मैं लीला अवश्य करूंगा, लेकिन आज आपके साथ नहीं करूंगा, ये देह के साथ, ये शरीर के साथ नहीं करूंगा, क्योंकि हम ब्रज की लीला में है ना अभी, रास में करूंगा, लेकिन आपकी दो दो सुरताएं मेरे तन में बैठकर लीला करेंगी। ये कौल भी बालाजी ने किया और एक और भी किया कि Veda मर्यादा के विरुद्ध नहीं जाना चाहिए, और भी किया कि हे गोपिकाएं, आपके अंदर समर्पण और प्रेम भाव पूर्ण नहीं है, जब तक आप विरह की भट्टी में, आप विरह में नहीं तड़पोगी और मेरे प्रति पूर्ण समर्पण नहीं लाओगी, तब तक मेरे साथ आप लीला नहीं कर पाओगी। तो यह लीला करके आज धामधनी अक्षरातीत श्री Prannath हमको रास की ओर ले जा रहे। कहाँ ले जा रहे? रास की ओर ले जा रहे। तो दो वचन और दो कारण ये भी पूरा हो गए। चौबीस हजार कुमारिकाओं के और ब्रह्मात्माओं के साथ भी लीला होगी। सुंदर साथ जी, यह लीला का वर्णन भागवत में भी बताया गया है और श्री Prannath जी ने तो बहुत विस्तार से Prannath जी ने वाणी में बताया कि रास नरसय न वर्णव्यो मेरे मन उत्कंठा ये, क्योंकि नरसिंह मेहता ने ब्रज की लीला का तो विस्तार से वर्णन किया, लेकिन रास का वर्णन नरसिंह मेहता ने नहीं किया। इसलिए मेरे मन में बहुत उत्कंठा है, प्रबल चाहना है, तो मैं रास की वर्णन बहुत विस्तार से करने जा रहा हूं। आप शांति से सुनना, एकाग्रता से सुनना। किसको बोल रहे हैं? किसको बोल रहे हैं? हमको बोल रहे हैं। सुंदर साथ जी, ऐसी माधुर्यमयी, ऐसी प्रेममयी, ऐसी आनंदमयी लीला बालाजी ने कितने साल की? ग्यारह साल की। कितने साल की? ग्यारह साल की। ग्यारह साल जो लीला ये हुई, हो लीला में सुंदर साथ जी हमने कई कई लीलाओं का वर्णन सुना, बहुत भाव से, बहुत प्रेम से वो आनंद लिया। हम आगे बढ़े उस लीला में, उसका भागवत में भी सुंदर वर्णन किया गया है, उसका भी हम प्रमाण देखें देखेंगे और रास का भी प्रमाण देखेंगे। सुंदर साथ जी, ग्यारह साल पूरा हुआ, रोज आनंदमय इश्कमय लीला हम करते थे। हमने कितनी लीलाओं को दो दिन में देखा, प्रेममय लीलाओं को, ऐसी तो बहुत लीलाएं हुई, लेकिन समय मर्यादा के साथ हम बहुत लीलाओं में नहीं जा पाए।
बोला ना आधे लवे और सरे, इतनी लीलाओं का सुख जो आपने लिया, वही लीला को रोज अंदर से आत्मचिंतन करना, स्वाध्याय करना, मंथन चिंतन करना। सुंदर साजी, वो रस को आप रोज ही पीना और परम धाम की लीला को देखना और डूबना। उस लीला में हम आगे बढ़े। ग्यारह साल हुआ, वाला जी ने बोला, सखिया तुम एक पल मेरे बिना नहीं रह पाती हो, मेरी एक पल की जुदागी आपके लिए युगों समान है, तो चलो ने हम एकांत में वृंदावन की ओर चले। वहां ऐसी प्रेममयी प्रेम के पराकाष्ठा की, क्योंकि बालाजी के दिल में अनंत प्रेम, गंजान गंज इश्क भरा था, वही प्रवाहित करके एक रामत, वो रास नहीं ताली वाला, या हम शरीर को नृत्य गान करके ऐसे बॉडी को करके ये नृत्य वाला रास की बात में नहीं कह रही हूं। आज जो जिस जिस शास्त्रों में प्रमाण दिया है उस प्रमाण के आधार पर हम आगे बढ़ेंगे। सुंदर साथ जी, लाला ने बोला, कृष्ण ने, अभी तो किशोर वही का हो गया ने, ग्यारह साल। कोई लोग बोलते कि कुमारी का सखियाओं का जो वस्त्रहरण किया, कोई समझते नहीं ना, बुद्धि के धरातल पर सोचते। देखो लाला तभी दस साल का था कृष्ण, अंदर विकार भी नहीं पैदा होते ना, तभी निर्विकार बच्चे होते, बालक होते। चलो वही बात में तो बहुत ज्यादा आगे नहीं बढ़ेंगे, जो लीला पर हम आगे बढ़े, वही लीला में सुंदर साथ जी कृष्ण जी ने बोला, किशोर वही के हमारे कृष्ण जी अक्षरातीत की आवेश के साथ जो लीला हो रही है। लाला ने बोला कि गोपिका, ये सखियाओ, चलो ने आज हम एकांत में वृंदावन की ओर रास रमण करने के लिए चले जाए। तब गोपिका ने क्या बोला पता है? कौन थी गोपिका? हम सब थी। कौन थी? हम सब थी। हमने बोला, अरे लाला आज तू बालक थोड़ी है, आज तू तो किशोर वही का हो गया, आज तू तो किशोर वही का हो गया, क्योंकि माया आ गई ना बीच में। बालाजी ने मूल मिला में क्या कहा था?
याद कीजिए, वो बात भूलना मत, बार बार याद करना मूल मिलावे को। परम धाम में श्री राज जी के साथ जो हमारा रबद हुआ था, प्रेम का मीठा जो झगड़ा हुआ था, तभी राज जी ने बोला था, जैसे जैसे तभी गोपिकाएं हम कितनी बड़ी हो गई, ये पहले मैं बात रख लूं। पहले हम ब्रजबधु ऐसे बड़ी बड़ी गोपिकाएं तो थी, लेकिन कोई बड़ी बड़ी गोपिकाएं की विवाह या शादी नहीं हुई थी। तो सुंदर साथ जी, हम मायके में होती नहीं तभी कैसे रहती, कैसे रहती? कोई टेंशन नहीं, कोई चिंता नहीं। यहां आने के बाद कितनी झंझट, कितना संभालना परिवार का, बच्चे का, है पति का, रिश्तेदारों का, व्यवहार का। माया प्रबल बन गई या नहीं बन गई, ये किसकी बात है? वहां किसने बोला था कि तू किशोर वही के हो गए, तू कामी है, तू पर पुरुष है, तू छलिया है, तू धुतारे है, आज तू बड़ी उम्र वाले हो गए। देखो हमारे पति, क्योंकि पति शादी हो गई ना हमारी, तभी तो मायके में थी, ऐसे मुक्त मन से विचरण करती थी, कोई टेंशन भी चिंता भी नहीं थी। ससुराल आई, सास की चिंता, ससुर की चिंता, पति की चिंता, घर परिवार बच्चे की चिंता, कितना माया और प्रबल बनने लगी। और बाहर का भी काम करना पड़ता, घर परिवार का भी काम करना पड़ता, तो माया और प्रबल बन गई, माया ने और जोर पकड़ा। तो हमने कितना कटु वचन या कितना ऐसे सुंदर साजी गाली दे दी थी वाला जी को। वाला जी अंदर मंद मंद मुस्कुरा रहे कि देखो इतने दिन में एक बार आजमाया है अभी मैंने, तो एक बार व्रज में आजमाया, सब रल गई, सब पानी में बह गई। अभी तो सौ बार की बड़ी बड़ी बातें मूल मिला में करती थी कि धनी एक बार नहीं सौ बार आजमा के देखो, कभी न भूले हम। इतनी देर में तो इस पर कुछ तो करना ही होगा। फिर क्या किया बालाजी ने, बावन दिन का सुंदर साथ जी हमारे एक पल के बिना उसके, एक पल एक क्षण उसके बिना हम नहीं रह पाती थी। जब वाछड़ा लई वन पधारे त्यारे रोवंता जब बाछड़ा छोटे छोटे बछड़े को लेकर बालाजी वन पधारते, तभी हमारे कैसे दिन बीतते थे, गुजरते थे, रोवनते दिन जाते थे, हमारे लिए जुगो समान ऐसी दिन बीतते थे। घर में जाती थी, एक बार मुख देख लेती थी तो घर में चैन नहीं पड़ता था। और आज बावन दिन की जुदागी, किसकी बात है वो? हम एक बार कर लेते फिर ते, ते, तेईस घंटे राज्य के बिना चले जाते ना। कई बार दस दिन के लिए मायके चली जाती तो दस दिन राज्य के बिना चले जाते। कई बार दो तीन महीने के लिए और माया प्रबल बन जाती तो राज्य के बिना, राज्य हमारे बिना एक पल नहीं रह पाते। हमें राज्य के बिना 400 साल से आराम से रह रही है, कोई टेंशन की बात नहीं, कोई विरह नहीं, कोई दर्द नहीं। देखो सुंदर शाह जी ने बंगला जी दरबार में ऐसे एक ही पल में तन छोड़ दिए थे। हमारे अंदर किसकी बात है वो? बावन दिन तभी भी चले गए सुंदर साथ जी। यही हम तो थे, कौन थे ब्रजलीला करने वाले? हम तो थे। सुंदर शाह जी भूलना मत, ये बात हमको यह संदेश दे रही है, ये याद दिला रही है कि बावन दिन तभी भी वियोग मेरा सहन कर लिया था तो आज तो करोगी ही करोगी। सामने था, ब्रज में था, गोकुल में था, तो भी बावन दिन मेरे बिना रह ले रह ली थी, आपने रह लिया था, कोई बात नहीं, आज रहती हो तो इसमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा। रहते हैं ना बालाजी के बिना। यहाँ के पति, यहाँ के कुटुंब कबीले परिवार के बिना हम दो घंटे में पांच कितने फोन कर देते, पांच बार फोन कर देते। अपन बालाजी को एक बार फोन किया, कभी भी नंबर डायल किया, हमारे नंबर कितने हैं? अठारह हजार सात सौ, कभी भी डायल किया? घर परिवार और रिश्तेदार, मम्मी को दो दिन नहीं मिलती तो कितनी बार फोन कर लेती, मायके में कैसे हो, क्या ठीक तो होने, बीमार तो नहीं होने, बुखार तो नहीं आया ने, सिर दर्द तो नहीं हो रहा ने, बहुत पूछ लेती हम। लेकिन वाला जी को कभी भी हम याद जितनी अंदर तह दिल से करना चाहिए वो हम नहीं करते। कोई बात नहीं, दस दिन सुनना है सुन लो। बोलिए श्री Prannath. कौन ये बात कहेगा सुंदर साजी वाला जी के सिवा कोई इस संसार में हमारा दर्द लेने वाले है? कोई है? है सुंदर साथ जी, ये सब स्वार्थ के लोग हैं, सब स्वार्थ के रिश्ते हैं। ये कुटुंब कबीले स्वार्थी, दुख आवे न कोई अपना, धामधनी हमारे लिए तड़प रहे हैं। तो बावन दिन वाला जी ने हमारे लिए दुख था, तो वाला जी ने क्या अंदर से सोचा पता है? क्या सोचा? चलो वो तो मेरे बिना रह लेती है, लेकिन मैं उसके बिना नहीं रह पाऊंगा। उसने सोच लिया कि मैं बांसुरी बावन दिन तक नहीं बजाऊंगा और पैर में घुंघरू भी मैं नहीं पहनूंगा, क्योंकि जैसे मैं उसके दरवाजे खिड़की के पास से पसार होऊंगा, गाय या बछड़े को लेकर चराने के लिए वन में जाऊंगा, तो मेरी आवाज पैर के घुंघरू की सुन लेगी, या मेरी बांसुरी की आवाज, या एक बार बांसुरी की आवाज आती ने सखियों को चैन नहीं पड़ता था, सुंदर साजी हमको चैन नहीं पड़ता था, तो कितनी दुखी होगी, क्योंकि सामने से तो आएगी नहीं। ऐसे स्त्री अठ ने समझ में आया कौन? आप मत देखना, आप नहीं, आप नहीं, स्त्री अठ ने जब तक वो नहीं बोलाएंगे ने तब तक हम एक स्त्री अठ, एक राज अठ, एक योगी अठ, एक बाल अठ। कितनी अठ है? एक स्त्री अठ, एक राज अठ, एक बाल अठ, एक योगी अठ। जब घर में भी ऐसा मीठा झगड़ा होता रहता है, कई बार झगड़ते ने तो हम सोचते जब तक ये नहीं बुलाएंगे ने तब तक हम सामने से दो दिन हमारे लिए निकल जाते। किसकी बात है? किसकी बात है? कोई मैं क्या बना बना कर बोल रही हूं? हमारी तो बात है। ऐसे राज जी को, राज जी ने बोला कि मैं आपके बिना नहीं रह पाऊंगा। राज जी ने बावन दिन तक सुंदर साथ जी पैर में घुंघरू झांझरी कुछ कटले काम भी नहीं पहने, बांसुरी बंद कर दी। ऐसे खिड़की से निकलते थे पास से, तो सुंदर साथ जी पहले खिड़की ऐसी होती, अभी वाले दरवाजे नहीं होते लोहे वाले, तभी लकड़ी की खिड़की बनती थी पांच हजार साल पहले। तो ऐसे उसमें कोई कोई सुंदर साथ जी देखने में बाहर दस ऐसा कोई होल भी होते ना अंदर का, तो ऐसे अंदर से देख लेते, खिड़की के बीच वाली जगह से देख लेते और क्या करे बोलाते, वो सखिया भी नहीं बुलाती, वाला जी भी नहीं जाते, ऐसे देख लेते फिर चले जाते, वो भी चली जाती। कई बार शाम को जब वनों से गाय बछड़े को लेकर वापस लौटते, तभी सखिया उसकी तो राह तो उसकी अंदर देख रही है, लेकिन एक जिद करके बैठी है ना अंदर, एक हठ लेकर बैठी है ना, जब तक वो नहीं बुलाएंगे तब तक मैं नहीं जाऊंगी। वो नहीं बुलाती है वो भी नहीं जाते, खोलते भी नहीं खिड़की। ऐसी बावन दिन तक जुदागी चली। बावन दिन के बाद हम तो शांति से अभी तक रह रहे, तो अभी तो रह लिया ने, समझ गए मेरी बात। बावन दिन तक सीमित नहीं हो गया, समझ गए मेरी बात? चार, उसके बाद पांच हजार वर्ष के बाद, साल के बाद, ये चार सौ साल के बाद अभी भी चैन से रह रहे हैं। तो तभी बावन दिन तो हमारे लिए क्या छोटी सी बात है। तभी वो गए योग माया ब्रह्मांड में, हम नहीं गए। वो योग माया ब्रह्मांड में गए और क्या किया? बांसुरी जब बजाते हैं सुंदर साथ जी, तो हमसे पहले कौन गए? राज जी ने वाणी में भी बताया ना कि हम खेल देखावन को काज हमसे आगू आए सिरासी धनी जी के लागू, सी धनी जी के लागू पाए, श्री धनी जी के गो पाए, मेरे पियू जी फेरा सुफल हो जाए, श्री धनी जी के लागू पाए। सुंदर साथ जी, धामधनी ने बताया कि मोह सागर, ये भव सागर की अभी तक किनी, किसी ने ये किनार पाई, भव सागर को पार कर कर अभी तक कोई नहीं गए थे। यही बात, यही बात रास ग्रंथ के पहले नंबर के प्रकरण में भी बताई कि सोहेली थई तम थकी, सोहेली थई तम थकी, એને કોઈ ઓળખતું નથી। સુખદેવે કે તો કંઈક કથી, પણ બીજા રહ્યા મથી મથી। श्री प्राणनाथ जी ने जिन जिन महापुरुषों ने जो बेहद में जो गए उसका नाम उसमें जाहिर किया है कि सुखदेवे तो इस माया को थोड़ा सा भी पार पामा, प्राप्त इससे पार गए, बेहद में गए, लेकिन जो ब्रह्मा विष्णु महेश अवतार देवी देवता आए वो इस सीमित क्षर के अंदर ही रह गए, उसके आगे कोई नहीं गए। श्री प्राणनाथ जी यहाँ बता रहे हैं सुंदर साथ जी कि तुमसे पहले मैं गया। कौन गया? तुमसे पहले योग माया ब्रह्मांड में मैं गया। पांच दिन पियो हम वास्ते पांचवें सागर में डारिया आप। ये दूसरे दिन भी सुंदर साथ जी हमसे पहले राज्य आएगा। कौन आए गए? राजी। पहले ब्रज में भी हमारे पहले कौन आए थे? तभी बधाई लेकर गई ने। पहले कौन आए थे? राज्य आए थे। आज दूसरा दिन है। कितना दिन में आए हम?
दूसरे दिन में। आज दूसरे दिन में भी हमसे पहले राज जी गए, अक्षरातीत गए योग माया ब्रह्मांड में। उसका वर्णन भागवत में दसवें स्कंद में उनतीसवें अध्याय में बताया। भगवान रपी रात्रि, भगवान पिता रात्रि शरद फुल्ल मल्लिका विक्षरंतु मनश्चक्रे योग माया उपासित। सुखदेव मुनि ने दसवें स्कंद में उनतीसवें अध्याय में बताया ये योग माया का ब्रह्मांड कितना सुंदर था, ये बताया। कैसे बताया हम आगे जाने। जैसे लक्ष्मी जी विष्णु भगवान की धर्मपत्नी और अर्धांगिनी, लक्ष्मी जी के मुख समान, लक्ष्मी जी के मुख समान ऐसे अनंत सौंदर्य वाले अखंड स्वरूप वाले पूर्णिमा के चंद्र जब आकाश में उग निकल आया, कैसा दिन था तब? शरद आसो मास की शरद पूनम थी। सुंदर साथ जी, मैं आगे बताऊं और थोड़ी बात, एक बात अभी याद आई। जन्माष्टमी के दिन से लेकर आसो मास तक बावन दिन होता है। कितना? जन्माष्टमी के दिन ग्यारह साल पूरा हुआ ने, तभी बोला ने सखियों ने कि चल आज हमारा जन्मदिन है, सखिया ने मना कर दी ने। ये प्रमाण उसमें बताया सुंदर साथ जी, किसमें? भागवत में। तभी बताया कि तभी किसने बांसुरी बजाई, तो बताया, बताया जैसे सूर्य चंद्र उग निकला, शरद पूर्णिमा की रात्रि है, मध्य रात्रि बारह बजने का जो समय होता, बारह घंटे का जो रात का, ये आसपास के समय में सुंदर साथ जी चंद्रमा की कोमल किरणों नीचे धरती को पूरी और ऊपर आकाश को प्रकाशित कर रही है और आसपास का जो सुंदर दिव्य वृंदावन की जो भूमिका की रचना हुई, आसपास में जमुना जी, जमुना जी का सुंदर उज्जवल जल, मिश्री से भी मीठा, दूध से भी उज्जवल सफेद, और तट में मोतियों से, मोतियों के समान चमकती हुई रेती, बालू और किनारे पर वृक्ष पेड़ आदि, वो पक्ष पेड़ में भी पशु पक्षियों का कलरव, मधुरी मीठी वाणी में जो बोल रहे, ऐसे एक एक पत्ते में करोड़ों सूर्य उग, उग निकले सुंदर साथ जी, उसमें से जो प्रकाश निकले, ऐसा नूर, ऐसा प्रकाश निकल रहा है एक एक पत्ते के अंदर। एक किसमें बताया?
किसमें बताया? भागवत में। वर्णन तो किया सुखदेव मुनि ने प्रतिबिंब लीला का। सुंदर साथ जी और आगे बताया कि तब जब आकाश और जिमी भूमि सब सुशोभित हो रही है वृंदावन पूरा, तभी अक्षरातीत के आवेश ने सुंदर अनुपम सौंदर्य धारण कर कर बांसुरी हाथ में लेकर बजाई। तब गोपिकाएं कहां से निकली? तो 11 साल और बावन दिन की लीला पूर्ण करके अपने घरबार पति और संसार को ठोकर लगाकर योग माया ब्रह्मांड में पहुंची। ऐसा तो भागवत में और भी एक वर्णन है सुंदर साथ जी, उनतीसवें अध्याय में मैं आगे बताऊंगी। दृष्टवा कुमुद अंतमंडलम, दृष्टवा कुमुद अंतमंडलम रमानाम के मुख वर्णनम, और बताया वनम च, वनम च, आगे और एक श्लोक में बताया, थोड़ा आधा बीच में याद नहीं आ रहा, बहुत लंबा श्लोक है, ये भी उनतीसवें अध्याय का ही श्लोक है कि तभी ग्यारह साल और जो बावन दिन की जो लीला हुई, उसके बाद ब्रजमंडल में सखिया ने ब्रज के ब्रह्मांड का लय हो गया और वो रास मंडल में पहुंची। कहां पहुंची? रास मंडल में पहुंची। और आगे बताया आलन, आलमंदर संहिता में भी बताया सुंदर साथ जी, और गुरु ग्रंथ साहेब में गुरुवाणी में भी बताया गुरु नानक साहेब ने कि तस्माद के सम, तस्माद के सम। आगे गुरुवाणी में अलग रूप से बताया, ये बताया आलमंदर संहिता में, गुरुवाणी में बताया कि पार जात गोपी ले आया, वृंदावन माहे रमन किया, पार जात गोपी ले आया, वृंदावन माहे रमन किया, नीले कपड़े वस्तन पहने, तुर्क पठानी अमल किया। ये गुरु ग्रंथ साहिब में गुरुवाणी में बताया। उसमें यह बताया कि पहले जब कृष्ण जी आए, किस रूप में आए? तो कि Hindu तन में आए। Hindu तन में कृष्ण के रूप में आए और कृष्ण के रूप में ग्यारह साल और बावन दिन तक लीला कर कर फिर दूसरा रूप धारण करने आए, नीले कपड़े वस्त्रन पहने।
ले तुर्क पठानी अमल किया। फिर दूसरे रूप में मुस्लिम समाज में आए, मोहम्मद के रूप में आए, वो भी रास खेल के बराबर आए श्याम। तो वहां नीले कपड़े पहनकर सिर्फ वेशभूषा बदली। शक्ति कौन रही? शक्ति कौन रही सुंदर साथ जी? अक्षरा तीत की शक्ति रही। मोहम्मद साहिब के अंदर राज्य के जोश आए। मैंने थोड़ी देर पहले, पहले भी सुंदर साथ जी आपको बताया था ने, थोड़ी देर पहले भी आपको बताया था कि सिर्फ रूप और नाम बदलते हैं, लेकिन शक्ति बार बार एक एक तन को छोड़कर अलग अलग तनों में सुंदर साथ जी आती है। ऐसे आल मंदिर संहिता में भी बताया, अंतिम में बताया कि कृष्णो ब्रजातु संदातो लीला कृत्वा स्वमालयम, जो मैं आधे श्लोक याद नहीं आ रहा था सुंदर साथ जी, उसमें बताया कि योग माया ब्रह्मांड में वो सखिया ये सब छोड़कर ग्यारह साल और बावन दिन की लीला को पूर्ण करके ब्रजमंडल का लय हो गया और सब योग माया ब्रह्मांड में पहुंची। ऐसे श्री Prannath जी ने सुंदर साथ जी रास ग्रंथ में भी बताया कि यही स्वरूप ने यही वृंदावन, यही स्वरूप ने यही वृंदावन, यही जमुना तट सार, घर थी तीत ब्रह्मांड से अलगा तारतम्य किया निर्धार। यही स्वरूप ने यही वृंदावन। किस स्वरूप की बात की? जो स्वरूप ब्रज में खेला वही स्वरूप रास में आया वृंदावन में। यही स्वरूप यही वृंदावन, यही जमुना तट सार, जो परम धाम वाली जमुना जी ही योग माया केवल ब्रह्म में सुंदर साथ जी ये जमुना जी भी प्रवाहित होने लगी। घर थी तीत ब्रह्मांड थी अलगा। Prannath जी ने क्या स्पष्टीकरण किया कि परम धाम से वो अलग है, जहां रासलीला खेली गई ने वो परम धाम से अलग है, परम धाम में खेली नहीं गई है। घर थी तीत ब्रह्मांड से अलगा, इस ब्रह्मांड में भी नहीं, ये कालमाया के ब्रह्मांड में नहीं। यही वर्णन सुखदेव मुनि ने भी भागवत में बताया कि हे वैष्णव जनों, ये यहाँ का जो यूपी वाला, यहाँ का यूपी वाला जो गोकुल मथुरा जो ब्रज मंडल बना, यहाँ भागवत में यह भी बताया, जो मैंने एक श्लोक पहले भी रखा दृष्टवा जो अखंड मंडलम वाला, उसमें भी बताया कि हे वैष्णव जनों, हे मेरे प्रिय आत्माओं, मैं आपको एक वास्तविकता का हूँ, आपको एक शुद्ध दे रहा हूँ। क्या दे रहा है सुंदर साजी? वल्लभाचार्य जी ने सुबोध जी ने में भी ये वर्णन किया है और भागवत के दसवें स्कंद पर तो सुबोध जी ने है। भागवत के दसवें स्कंद पर वल्लभाचार्य जी ने जो सुबोध जी ने के अलग अलग भाग में वर्णन किया, वो सुखदेव मुनि ने भागवत में जो दसवें स्कंद लिखे उस पर ही किया है। तो सुबोध जी ने में भी वर्णन किया है। मैं तीन बात साथ में लेकर रही हूँ क्योंकि समय साथ नहीं दे रहा, इसलिए मेरे तो थोड़ा श्लोक भी छूट रहा है, ऐसे नहीं छूटता क्योंकि घड़ी पर ध्यान जा रही है। जो रास में तो पहुंच ही जाना है आज, दस मिनट हमारे पास है, इसलिए मेरे से थोड़ा छूट रहा है। सुंदर साजी मैं तीन बात साथ में ले रही हूं। सुबोध जी ने में भी वल्लभाचार्य ने दसवें स्कंद पर जो लिखी उसमें भी बताया, भागवत में भी बताया गया है, उसी Prannath जी ने वाणी में भी लिखा है। Prannath जी ने बताया कि रास कहाँ खेली गई। पहले मैं वाणी, वाणी के आधार पर स्पष्ट करूंगी कि परम धाम में भी नहीं, ये काल माया के ब्रह्मांड में भी, जहाँ दिन और रात्रि का ब्रह्मांड हो रहा है, या दिन भी होती है, होता है और रात भी होती है। यहाँ काल माया जो दिन और रात्रि के साथ समय के साथ बंधा हुआ ब्रह्मांड में नहीं। और श्री Prannath जी ने आगे बताया कि ये, ये रास कहाँ खेली गई, रास कहाँ खेली गई, तो बताया कि अक्षर ब्रह्मांड नारायण तक, मैंने पहले दिन भी वर्णन किया था, चौदह लोक अंतर्गत एक ब्रह्मांड, उसका सर्वोच्च प्रतिनिधित्व नारायण करते हैं। ये नारायण तक रास खेली नहीं गई, तो नारायण तक अंतर्गत तो यह ब्रजमंडल है। यहाँ व्रज की लीला हुई लेकिन रास की लीला यहाँ नहीं हुई है। फिर आगे बताया कि उसके पर क्या आया, तो कि उसके पर अक्षर की भूमिका आई, अखंड योग माया ब्रह्मांड आया, अक्षर ब्रह्म का चार विभूति पाद, यहां से ऊपर जाए अक्षर ब्रह्मांड से ऊपर अव्याकृत ब्रह्म, शबलिक ब्रह्म, केवल ब्रह्म और सत्स्वरूप ब्रह्म। तो अव्याकृत सबलिक को छोड़ दो और केवल ब्रह्म जो बुद्धि का स्वरूप है, वहां केवल ब्रह्म में वो रास खेली गई। बोलिए श्री Prannath. अक्षरातीत, फिर मैं दोहराती हूं, अक्षरातीत पार ब्रह्म पूर्ण ब्रह्म श्री राज जी ने अपनी आह्लादिनी शक्ति आनंद स्वरूपा श्यामा जी के साथ और श्यामा जी की आनंद स्वरूपा बारह हजार आत्माओं के साथ योग माया ब्रह्मांड केवल ब्रह्म में अपने दिल की जो एक प्रेम, अनंत प्रेम है, वो प्रेम प्रवाहित करके अनेक रूपों में, किस किस अनेक लीलाओं में, अनेक रूपों की लीलाओं में जो रास खेली गई योग माया ब्रह्मांड में, उसका वर्णन उसका वर्णन तैत्तिरीय उपनिषद में भी दिया गया है। रसो वेस रस, रसो वेस रस, ये ब्रह्म रस रूप है। तैत्तिरीय उपनिषद में क्या कहा गया? ये ब्रह्म प्रेम रूप है, ये ब्रह्म रस रूप है। यही प्रमाण ऋग्वेद में भी दिया गया है। किसमें? ऋग्वेद में भी दिया गया है ये प्रमाण। यदग्ने श्यामहम, यदग्ने श्यामहम त्वम वादा, यदग्ने श्यामहम त्वम त्वम वादा श्यामहम। ये ऋग्वेद का कथन है। उसमें कहा रुचाओं ने, ऋग्वेद की रुचाओं ने के परब्रह्म जो तू है, हे परब्रह्म जो तू है वो मैं हो जाऊं और मैं हूं वो तू हो जा। तो रास को, रास किसको कहते हैं? एक रस, एक आत्मा और परमात्मा। ताली वाली रास नहीं, नृत्य करने वाली रास नहीं, आत्मा और परमात्मा की एक रूपता, एक रस, जो मिलन, उसको रास बोलते हैं। और श्री Prannath जी की वाणी में सुंदर सा जी धामधनी ने वाणी में बताया कि श्यामा जी और आत्माओं के साथ और जो कुमारी का सखिया जो थी उसके तन के साथ नहीं, दो दो ईश्वरी सृष्टि की सूरताओं के साथ उसने भी बांसुरी जब बजाई योग माया ब्रह्मांड में, तब चौबीस हजार कुमारिका ने ये काल माया का जो दिन और रात्रि का जो ब्रह्मांड बना है, ऐसे ब्रजमंडल, उसमें कुमारिका चौबीस हजार थी, उसने तन छोड़ दिया और कहाँ निकल के गई? योग माया ब्रह्मांड में। बालाजी ने बांसुरी बजाकर बांसुरी के आवाज में एक एक सखी का नाम लिया। क्या किया? एक एक सखी का नाम लिया। तो बारह हजार ब्रह्मात्माएं जो काम में मग्न थी वो भी अपने अपने काम को छोड़कर जो स्थिति में थी वही स्थिति में उसने जब बांसुरी की आवाज सुनी तो वो भी कहाँ चली गई? मैंने अभी बताया कि परम धाम में भी नहीं और ये काल माया के ब्रह्मांड में दिन और रात्रि वाला जो ब्रह्मांड है उसमें भी नहीं, क्योंकि उसका लय हो गया, ये ब्रह्मांड जल में विलीन हो गया, तो यहाँ ये रास खेली गई नहीं है।
इसलिए अक्षरातीत ने अपनी श्यामा जी और बारह हजार आत्माएं और चौबीस हजार कुमारिकाओं के साथ केवल ब्रह्म की योग माया ब्रह्मांड में सब हम पहुंचे। और सुंदर साथ जी भागवत में भी सुखदेव मुनि ने वर्णन किया कि हे वैष्णव जनों, सुबोध जी ने भी किया। ये बात अब मैं दूसरी बार रखती हूँ सुंदर साथ जी दूसरे रूप से। पहले मैंने Prannath जी की वाणी पर लिया, भागवत में इस आधार पर बता दिया कि हे सुंदर, हे वैष्णव जनों, जो रास खेली गई वो तो अखंड है। और भागवत में आगे बताया कि वहां तो बहुत ही कल्प वृक्ष थे। वल्लभाचार्य जी ने सुबोध जी में लिखा कि वहां तो बहुत ही कल्प वृक्ष थे। तो कल्प वृक्ष को इसको कहते हैं, कल्प वृक्ष इसको कहते हैं कि जिसके नीचे हम खड़ा रह जाए और हम जैसी चाहना करें, जैसी इच्छा करें, जितनी भी महंगी चीज की या वस्तु की इच्छा करे, वो चीज, वो पदार्थ, वो वस्तु तत्काल हाजिर हो जाए, उसको कल्पवृक्ष बोलते हैं। समझ गए? वो सुखदेव मुनि ने भागवत में वर्णन किया कि वहां तो बहुत ही कल्पवृक्ष है। वो रात्रि तो एक रात्रि जो महारास रात्रि का रमण हुआ वो तो अखंड हो गई, लेकिन यह जो ब्रजमंडल है, यह गोकुल और मथुरा है, वो तो एक दिन महाप्रलय में नाश होने वाला है। जो व्रज की लीला हुई है वैष्णव जनों, वो दिन और रात्रि की है और रास की लीला एक रात्रि की है। तो आप इस बात पर से इतना समझ लीजिए कि आपका असल ठिकाना, आपका असल घर, ये गोकुल मथुरा में तो सिर्फ लीला हुई, लेकिन आपका असल घर तो बेहद भूमिका में, अव्याकृत में, अब सबलिक के स्थूल और अव्याकृत के जो महाकारण स्वरूप है, उसके कारण स्वरूप में ब्रजलीला और महाकारण स्वरूप में रासलीला। तो ये सुबोध जी ने भी बताया कि यहाँ तो सिर्फ तुम लीला के लिए आए थे, यहाँ तो तुम सिर्फ जैसे आप अपने घर से यहाँ लीला के लिए आए हो ना, अपना घर तो अपनी सोसाइटी में रहेगा। ऐसे बताया कि तुम सिर्फ लीला के लिए, हमको भी बताया बड़ा ब्रह्मात्माओं को भी कि तुम तो सिर्फ लीला के लिए ब्रजमंडल में आए थे, अपना असल घर दिव्य परम धाम है। और पुष्टि मार्ग में जो आत्मा आई उसका घर अखंड योग माया बेहद भूमिका है। फिर वल्लभाचार्य सुखदेव मुनि ने भागवत में बताया कि जो उसको आप अखंड मानते हो तो उद्धव संदेश से किसके ऊपर लाए थे, ये आपको पता है क्या? Prannath जी ने वाणी में जाहिर कर दिया। और भी एक बात भागवत में रखी कि वहां बहुत ही कल्पवृक्ष तो है, लेकिन जो बात हम ये बात को नहीं समझेंगे कि 11 साल और बावन दिन की लीला के बाद ये व्रजमंडल का लय नहीं हुआ। सुनना, मैं बहुत गहराई से बात कहने जा रही हूँ। जो लय नहीं हुआ वही है, जो अभी वाला वही है मान लो। और अक्षरातीत का आवेश और जोश जो वापस परम धाम नहीं गया, जो वही बात हम समझेंगे वही आधार पर, तो तो काल माया ब्रह्मांड में ही दोनों लीला घटित होगी। समझ गए? तो योग माया ब्रह्मांड की तो रचना करने की जरूरत ही नहीं पड़ती। तो भागवत में भी बताया और Prannath जी की वाणी ने भी पुरवार किया कि ग्यारह साल और बावन दिन की लीला के बाद अक्षरातीत का आवेश और अक्षर की आत्म चली गई, ये ब्रह्मांड का लय हो गया। सुनना यहाँ ध्यान से, यह ब्रह्मांड का लय हो गया। तुम्हारी सुरता बारह हजार ब्रह्मात्मा जो परम धाम से आई थी वो वापस दिव्य परम धाम में मूल तन में उठी। हमारा नूरी तन, हमारा नूरी तन केवल ब्रह्म में जो रास खेली गई वो नूरी तन कहाँ अखंड हुआ? तो सबली के महाकारण में रासलीला अखंड हुई और सबली के कारण में ब्रज लीला अखंड हो गई। और सुबह को जो यहाँ कौन उठे, ये Prannath जी ने प्रकाश ग्रंथ के बेहद वाणी के प्रकरण में बताया कि जैसे ब्रह्मा ऐरा वाछरू गोवाला संगाते, जैसे ब्रह्मा जी ने, हमने कल लीला देखी थी ना, गोबाल गोपाल को और गौबाल को के साथ बाछरू बछड़े हरण कर लिए थे ना, ऐसे जो लीला हुई वो भागवत में सुखदेव मुनि ने लिख तो ली लेकिन वाणी नहीं थी, तो ये रहस्य, ये भेद नहीं खुले। ये भेद आज Prannath जी आज जाहिर कर रहे हैं। क्या भेद सुंदर साथ जी? कि हम परम, हम योग माया ब्रह्मांड में जो रास खेली गई ब्रह्मात्माओं के साथ, हमारी सुरता परम धाम में मूल तन में जागृत हो गई। हमारा नूरी तन केवल ब्रह्म में योग माया ब्रह्मांड में जो खेली वाले, खेलने वाले नूरी तन सबली के महाकारण में अखंड हो गए और कारण में ब्रजलीला के जीव अखंड हो गए। और जो हमारे साथ कुमारी का सखी आती ना बेहद वाली, उसके साथ जो बालाजी ने जो कॉल किए थे, वचन दिए थे, वो सुरता हो वो जीवों के लिए सुंदर साजी सुबह का यहाँ प्रतिबिंब का जो यहाँ यूपी वाला व्रज बना, गोकुल और मथुरा बना, गोवर्धन पर्वत बना, वृंदावन जो भी बना, तो सुबह को यहाँ से लीला प्रारंभ हुई।
तो सुबह को यह लोगों को पता नहीं चला, क्योंकि जैसे वहां से रात रास अटक गए ने, कहां से अटक गए रास? हम खेल के वापस परम धाम में गए तो जो चौबीस हजार कुमारिकाएं थी और बारह हजार Veda रुचाएं थी, वो छत्तीस हजार जब यहाँ प्रतिबिंब की लीला आज से पांच हजार साल पहले यहाँ के गोकुल मथुरा में हुई, ता सब गोपियां अपने अपने घर में उठी। कहाँ उठी? ये मैं भेद बता रही हूँ, समझ में तो आ रहा है ना, बस पूरा करने जा रहे हैं। अपने अपने घर में वो गोपिकाएं उठी तो यहाँ के जो गोकुल है वो गोप बालकों को ऐसा लगा कि हमारी पत्नियां रात को कृष्ण के साथ खेलने के लिए वृंदावन में गई थी, बस खेल के रात को आ गई और सुबह को हमारे पास सोई हुई है और उठ गई। पता नहीं लगा कि वो ब्रह्मांड ग्यारह साल बावन दिन वाला तो लय हो गया था, बीच में हम अखंड हो गए और सुबह को यहाँ भी सब उठे तो उसको पता नहीं लगा। सुखदेव मुनि ने वर्णन तो कर दिया, वाणी नहीं थी तो ये भेद नहीं खुले। Prannath जी ने भेद खोला। सुंदर सा जी, तो उठने वाली कौन थी? चौबीस हजार कुमारिकाओं के जीव और बारह हजार जो Veda रुचाएं थी, यहाँ तपस्वी लोगों ने जो तप करके मांगा था, Veda की रुचाओं ने माधुर्य भाव को जानने के लिए इच्छा की थी, वो बारह हजार Veda रुचाएं और चौबीस हजार कुमारिकाएं, छत्तीस हजार का मेला यहाँ के गोकुल मथुरा जो लीला हुई उसमें छत्तीस, इसमें हमें आए, इसमें हम आए, हम बारह हजार आत्माएं आई नहीं है। हम कब आएगी? विक्रम संवत सोलह सौ अड़तीस में Satguru धनी श्री देवचंद्र जी के साथ आएगी सुंदर साथ जी। यहाँ आई चौबीस हजार कुमारिकाएं और बारह हजार Veda रुचाएं उठी। भागवत में तो वर्णन कर दिया, गोप बालकों ने मान लिया, लेकिन यहाँ कल्प वृक्ष है ही नहीं है वृंदावन में, नहीं है ने। इच्छाचारी वृक्ष यहाँ नहीं है और यहाँ तो दिन और रात वाला ब्रजमंडल है। सुखदेव मुनि ने लिखा कि वो तो अखंड महारास, रात्रियों कभी नाश होने वाली नहीं है, वो कभी नाश होगी भी नहीं, वो तो अभी अविरत, वो रास लीला तो चालू है सुंदर शाह जी। तो ये रास यहाँ नहीं खेली गई, लेकिन हाँ जो भागवत के आधार पर वैष्णव जन समझते आ रहे, वो रास ऐसे ही खेली गई कि सुबह को जो चौबीस हजार कुमारिकाएं और बारह हजार Veda की रुचाई आई, उसने जहां से रास हमारी अटकी थी ने, जहां अटक गई थी योगमाया ब्रह्मांड में, वो लीला वहां अखंड हो गई और जहां से अटकी थी वही लीला यहाँ से रास की चालू हो गई सुंदर साथ जी। लेकिन उसको पता इसलिए नहीं लगा कि वाणी नहीं थी। इसलिए सुंदर साथ जी, ये भेद है जो यहाँ की प्रतिबिंब लीला में बारह हजार बारह हजार कुमारी का सखियाए, बारह हजार वेद रुचाए और चौबीस हजार कुमारी का सखियाए। तो ये भागवत के प्रमाण में दे दूंगी, ऐसे में कोई वो बात नहीं करियो कि वो ऊंचा और वो नीचा। भागवत के बारहवें स्कंद को खोलकर देख लेना। ऐसे और जगह भी प्रमाण दिए हैं कि जब महाप्रलय होगा तब ये चौदह लोक, पांच तत्व और तीन गुण का नाश हो जाएगा। तो रास तो अखंड है, तो वो रास यहाँ होगी नहीं, वो रास अखंड में खेली गई और वो रास ऊपर केवल ब्रह्म में खेली गई और अखंड अव्याकृत के कारण और महाकारण और सबली के कारण और महाकारण में अखंड हो गई। तो सुंदर साथ जी, हम योग माया ब्रह्मांड में पहुंचे, वो रास में हम सब पहुंच तो गए, लेकिन वहां पहुंचने के बाद जो हमने ग्यारह साल के बाद बालाजी को क्या बोला था, तू पर पुरुष है, तू कामी है, तू क्या है, निर्लज है, हम आपके साथ खेलने के लिए, लीला के लिए नहीं आएगी। वो बालाजी हमको एक ताना मारेंगे, उथले वचन, फिर वापस हमको बोलेंगे। कब बोलेंगे? कल बोलेंगे। बोलो श्री। तो कल आप जो ये लीला विस्तार से सुननी है, भेद के साथ सुननी है कि कहाँ कहाँ Prannath जी की वाणी और भागवत के बीच में कहाँ कहाँ भेद है, कहाँ कहाँ गुज मायना है, कहाँ कहाँ रहस्य है। सुंदर साथ जी, ये वाणी के माध्यम से और भागवत का माध्यम लेकर हम सुंदर साथ जी कल योग माया ब्रह्मांड में हम पहुंच गई, वहां रुक जाओ, हम नया तन धारण करेंगे, नया वस्त्र और आभूषण पहनेंगे, फिर बालाजी के साथ हम वचन भी जो हमने बोला था तो बालाजी वापस देंगे ही देंगे, लेकिन कल देंगे, इतना कहकर वाणी को विराम देंगे। बोलिए श्री Prannath, श्री Satguru धाम के स्वामी श्री लालदास जी तीनों पुरी बोल बोल पंजे समस्त सुंदर प्रणाम सुंदर साथ जी।